Hello friends, welcome to LivePrep. बेटा इस सेशन में हम लोग आज बूट कैंप लेक्चर लेने वाले प्लांट किंगडम चैप्टर का। Today will see one short lecture for plant kingdom. पूरे चैप्टर को आज हम लोग एनसीईआरटी से और विजुअली पढ़ने वाले हैं। तो आज सबसे पहले हम लोग डिस्कशन स्टार्ट करेंगे by talking about difference between classification and taxonomy. उसके बाद देखेंगे हम लोग टाइप्स ऑफ क्लासिफिकेशन सिस्टम्स वगैरह वगैरह, जो एनसीईआरटी का फ्लो है उसी फ्लो में चलेंगे। So I guess you should take out your NCERT and if you if you have notes तो नोट्स भी आप ओपन कर लो और हम लोग इसको एक बार जल्दी से रिव्यू ले लेते हैं, ठीक है। सो, पहला जो मेन इसमें पॉइंट है वो दो वर्ड्स के बीच में सटल डिफरेंस है। Let us try to figure out the exact difference between these two words, classification और टैक्सोनॉमी। तो याद रखो बेटा, क्लासिफिकेशन जो है, क्लासिफिकेशन जो है ये एप्लीकेशन है। क्या है? एप्लीकेशन है, ठीक है। मतलब क्लासिफिकेशन जो है एक प्रोसेस का नाम है जो एक्चुअली आप करते हो, ठीक है। और टैक्सोनॉमी जो है ये एक बेसिकली स्टडी का नाम है, या ऐसे याद रखो T for taxonomy, T for theory, ठीक है, थ्योरी का नाम है या फिर स्टडी करने का नाम है, ठीक है। तो I always like to give this analogy कि जैसे आप मेडिसिन में पढ़ाई करते हो पहले अंडर ग्रेजुएट मेडिसिन, उसके बाद रेजिडेंसी, तो उसी तरह से टैक्सोनॉमी है, ठीक है। टैक्सोनॉमी स्टडी का नाम है। और फिर उसके बाद जब आप ट्रीटमेंट करते हो किसी का, जब आप मेडिकल एप्लीकेशन करते हो, डायग्नोसिस करते हो, तो वो क्लासिफिकेशन है। मतलब ये स्टडी है और ये एप्लीकेशन है, प्रैक्टिकल है, ठीक है। क्लासिफिकेशन का और टैक्सोनॉमी का डेफिनेशन क्या है, देखो क्लासिफिकेशन हम लोग बोलते हैं act of grouping organism, act of, you can also say process of, act of grouping organism, act of grouping organism. देखो ग्रुप्स बनाने को और ऑर्गेनिज्म को ग्रुप के अंदर फीड करने को हम लोग क्या बोलते हैं, classification. Like for example you say pigeon is a bird, तो आपने पिजन को बर्ड के ग्रुप में रखा ना, तो वो क्या हो गया, classification. Like for example you say rabbit is a mammal, तो रैबिट को आपने मैमल के ग्रुप में रखा ना, तो वो क्या हो गया, क्लासिफिकेशन। तो जब आप ऑर्गेनिजम्स को ऑर्गेनाइज करते हो ग्रुप के अंदर, जब आप उसको ग्रुप करते हो पढ़ाई को इजी करने के लिए, तो उसको क्या बोलते हैं, क्लासिफिकेशन। लेकिन रैबिट को मैमल बोलने के लिए पहले अपने को मैमल के क्राइटेरिया पता होने चाहिए कि मैमल के पास टेट्रापॉड हैबिट है, मतलब टू हैंड टू फीट है, मैमल के पास फोर चैम्बर्ड हार्ट है, बॉडी हेयर है, एटसेट्रा एटसेट्रा। तो जब आप ग्रुप्स बनाते हो, ग्रुप्स के कैरेक्टर्स को लेआउट करते हो, ऑर्गेनिज्म के नाम को लिखते हो, तो जब स्टडी करते हो उसको, उसको क्या बोलते हैं, टैक्सोनॉमी। सो टैक्सोनॉमी में क्या आता है, ध्यान से सुनना।
टूल्स टेक्निक्स, ठीक है, टूल्स टेक्निक्स प्रिंसिपल्स, प्रिंसिपल्स मतलब रूल्स, रूल्स जैसे कि बाइनोमियल नॉमेनक्लेचर, ह्यूमन का नाम है होमोसैपियंस, तो ये दो वर्ड का नाम क्यों है, क्यों जेनरिक नेम और स्पीसीज नेम है, तो ये जो रूल है ये टैक्सोनॉमी में आएगा। लेकिन ह्यूमन को मैमल में रखना, प्राइमेट में रखना, वो क्लासिफिकेशन आएगा। लेकिन ह्यूमन का नाम देना या रैबिट का नाम देना या मैमल के कैरेक्टर को स्टडी करना, सो टूल्स टेक्निक्स प्रिंसिपल्स, ठीक है, ठीक है, ये सारी चीजों को हम लोग क्या बोलते हैं, टैक्सोनॉमी। सो टैक्सोनॉमी ऐसे याद रखो ना, taxonomy, theory, tools, technique, everything is from T mostly. So tools, techniques, principles, processes, rules, regulation जो हम लोग थ्योरी करते हैं उसको क्या बोलते हैं, टैक्सोनॉमी। ठीक है, अभी टैक्सोनॉमी हम देखेंगे जब हम लोग सेलुलर लेवल पे टूल्स का यूज करते हैं तो उसको क्या बोलते हैं, साइटोटैक्सोनॉमी। जब हम लोग केमिकल के लेवल पे करते हैं, केमिकल्स के बेसिस पे प्लांट्स को क्लासिफाई करने में हेल्प करते हैं, उसको क्या बोलते हैं, कीमोटैक्सोनॉमी। सो आई होप मैंने ये एक बेसिक आइडिया दिमाग में फीड किया आपके कि टैक्सोनॉमी जो है वो बेसिकली स्टडी है या थ्योरी है और उसका एप्लीकेशन क्या है, क्लासिफिकेशन। तो ये दो वर्ड में एक छोटा सा डिफरेंस था जो मैंने आपको अभी समझाया। नेक्स्ट अब आते हैं, ठीक है, और सिस्टम ऑफ क्लासिफिकेशन पे आते हैं। सबसे पहले let us try to see कि इन तीनों का क्या मीनिंग है। पहला वाला क्या है बेटा, आर्टिफिशियल सिस्टम, दूसरा वाला क्या है, नेचुरल सिस्टम, और तीसरा वाला कौन सा है, phylogenetic system. I talk about all these three today. ठीक है, तो सिस्टम ऑफ क्लासिफिकेशन, क्लासिफिकेशन के क्या-क्या मॉडल्स हैं, क्या-क्या क्लासिफिकेशन के टाइप्स हैं। ठीक है, तो याद करो क्लासिफिकेशन क्या है, ऑर्गेनिजम्स को ग्रुप करने को क्या बोलते हैं, क्लासिफिकेशन। लेकिन ग्रुप करने का बेसिस अगर बहुत बेसिक होगा, बहुत एलिमेंट्री होगा, अगर ग्रुप करने का क्राइटेरिया बहुत सिंपल होगा, तो ऐसे प्रीलिमिनरी क्लासिफिकेशन को क्या बोलते हैं, आर्टिफिशियल क्लासिफिकेशन। याद रखो आर्टिफिशियल क्लासिफिकेशन नेचुरल से भी इजी है, नेचुरल से भी पहले है। ठीक है, आर्टिफिशियल, उसके बाद नेचुरल, उसके बाद phylogenetic. So 1 2 3 number is very important. So artificial जो है ये इजी पीजी है, ये बेसिक क्लासिफिकेशन है, प्रीलिमिनरी क्लासिफिकेशन है। आर्टिफिशियल क्लासिफिकेशन सिस्टम में ऑर्गेनिजम्स को कुछ कैरेक्टर्स के ऊपर क्लासिफाई किया जाता है और वो सारे कैरेक्टर मोस्टली कैसे होते हैं, मॉर्फोलॉजिकल। मॉर्फोलॉजिकल मतलब बेटा एक्सटर्नल। कैसे कैरेक्टर होते हैं, यूजुअली एक्सटर्नल, सुपरफिशियल, विजिबल। तो कुछ कैरेक्टर्स के बेसिस पे अगर ऑर्गेनिज्म को क्लासिफाई करोगे तो उसको क्या बोलेंगे, आर्टिफिशियल लेवल या artificial model of classification. Artificial classification में ऑर्गेनिजम्स को बेसिक क्राइटेरिया के बेसिस पे क्लासिफाई करते हैं। अब इसका एक एग्जाम्पल हम लोग लिख सकते हैं, वह है लिनेयस क्लासिफिकेशन। तो कैरलस लिनेयस ने क्लासिफिकेशन दिया था, ठीक है, प्लांट्स का।
लिनेयस क्लासिफिकेशन एंजियोस्पर्म का था, फ्लावरिंग प्लांट्स का था, और ये सिर्फ और सिर्फ एक चीज के ऊपर बेस्ड था बेटा, सिर्फ और सिर्फ एक चीज के ऊपर। किस चीज के ऊपर? एंड्रोशियम स्ट्रक्चर के ऊपर बेस्ड था। एंड्रोशियम जानते हो, मेल फ्लोरल वॉल को बोलते हैं ना एंड्रोशियम। तो एंड्रोशियम स्ट्रक्चर के ऊपर बेस्ड था लिनेयस का classification. See again for yourself, सबसे पहला जो क्लासिफिकेशन मॉडल है, सबसे पहला जो क्लासिफिकेशन करने का तरीका है वो प्रीलिमिनरी है, बेसिक है, इजी है, उसको क्या बोलते हैं? Artificial model. Artificial model में कुछ कैरेक्टर्स पढ़ते हैं, जैसे यहाँ पे सिर्फ एक ही कैरेक्टर पढ़ रहा है, एंड्रोशियम स्ट्रक्चर के बेसिस पे सारे फ्लावरिंग प्लांट को ग्रुप कर रहे हैं, ठीक है, तो उसको हम लोग क्या बोलेंगे? Artificial model. Give an example of artificial model, Linnaeus classification of angiosperms. Next, उसके बाद कौन सा आया? थोड़ा सा और एडवांस, कौन सा है उससे थोड़ा सा advance? Natural system of classification. ये बेसिकली आर्टिफिशियल से थोड़ा सा एडवांस है, ठीक है। इसमें हम लोग ऑर्गेनिजम्स को और नेचुरली पढ़ते हैं। यहाँ पे तो बस एक क्राइटेरिया लेके आर्टिफिशियली पढ़ रहे हैं, यहाँ पे ऑर्गेनिजम्स को और ज्यादा डिटेल में और ज्यादा नेचुरल तरीके से पढ़ते हैं। अब इसका डेफिनेशन क्या है और इसका कंसेप्ट क्या है, दोनों समझो। डेफिनेशन क्या है कि ये जो क्लासिफिकेशन मॉडल है ये नेचुरल एफिनिटीज के बेसिस पे है, ठीक है। नेचुरल एफिनिटीज मतलब ऑर्गेनिज्म नेचर में किस तरह से प्लेस्ड है, मतलब ऑर्गेनिज्म का नेचर के साथ कैसा इंटरेक्शन है, ऑर्गेनिज्म का नेचुरल क्वालिटीज क्या-क्या है, ऑर्गेनिज्म का जो बेसिक प्रोफाइल है, एक्सटर्नल हो इंटरनल हो, जो नेचर में उसको थ्राइव करने में हेल्प करता है वो क्या है। So all in all this is a very simple but elegant line कि natural system is based upon natural affinities, ठीक है। और नेचुरल फेनोमेना जो है वो एक्सटर्नल भी हो गए, सुपरफिशियल भी हो गए और इंटरनल भी होंगे, ठीक है, मतलब आइडोनॉमिकल भी होंगे और एनाटॉमिकल भी होंगे, ठीक है। सो जब external as well as internal character को अकाउंट करते हैं, डिटेल्ड क्लासिफिकेशन मॉडल को क्या बोलते हैं? नेचुरल क्लासिफिकेशन मॉडल, ठीक है। अब इसके कुछ एग्जाम्पल है, जैसे फॉर एग्जाम्पल ये अल्ट्रा स्ट्रक्चर पे बेस्ड है। अल्ट्रा स्ट्रक्चर मतलब माइक्रो स्ट्रक्चर। जैसे फॉर एग्जाम्पल प्लांट्स में अगर आप सेल्स को स्टडी करने लगे, सेल के अंदर पाए जाने वाले सेल ऑर्गेनल्स को स्टडी करने लगे, तो उसको क्या बोलेंगे? अल्ट्रा स्ट्रक्चर। अल्ट्रा स्ट्रक्चर मतलब fine structure, very very microscopic structure. दूसरा वाला कौन सा वर्ड आ गया? एनाटॉमी। एनाटॉमी मतलब जानते हो, जाइलम, फ्लोएम प्लांट्स के केस में, एनिमल्स के केस में कर रहे हैं तो एनिमल टिश्यूज, ठीक है। और फाइटोकेमिस्ट्री, फाइटोकेमिस्ट्री मतलब chemicals found in plants and algae, उसको क्या बोलते हैं? फाइटोकेमिस्ट्री। सो नेचुरल सिस्टम में आप देख रहे हो यहाँ पे सिर्फ एक्सटर्नल कैरेक्टर था एंड्रोशियम, जो फ्लावर का मेल पार्ट होता है उसके बेसिस पे क्लासिफाई कर रहे हैं। नेचुरल क्लासिफिकेशन में अल्ट्रा स्ट्रक्चर इन्वॉल्व है, एनाटॉमी इन्वॉल्व है, फाइटोकेमिस्ट्री इन्वॉल्व है, तो ये वाला क्लियरली जो है internal as well as external, sexual as well as asexual, ठीक है, डिटेल्ड कैरेक्टर को अकाउंट कर रहे हैं, मोर नेचुरली पढ़ रहे हैं, नेचर, नेचर में ऑर्गेनिज्म का जो रोल है उसको और अच्छे से समझ रहे हैं और अच्छे से उसके बारे में समझ रहे हैं, तो इसको हम लोग क्या बोलते हैं? इसको हम लोग बोलते हैं नेचुरल मॉडल। नेचुरल मॉडल किसने दिया था? तो इसका एक एग्जांपल लिखेंगे, जैसे आर्टिफिशियल का एग्जांपल लेना ही है, वैसे नेचुरल वाले का एग्जांपल बेंथम एंड हुकर, ठीक है, बेंथम एंड हुकर क्लासिफिकेशन, दो साइंटिस्ट का सरनेम है। Bentham and Hooker classification of angiosperm was given by, uh, was basically natural classification, ठीक है। अब लास्ट में आता है सबसे एडवांस, सबसे एडवांस जो है वो कौन सा है? फाइलोजेनेटिक क्लासिफिकेशन। तो देखो शुरू में जब ह्यूमंस ने क्लासिफिकेशन करना चालू किया तो विजिबल कैरेक्टर्स के बेसिस पे किया। लेट अस से सारे प्लांट्स को क्लासिफाई कर देते उनके फ्लावर के एंड्रोशियम के बेसिस पे, तो वो जो विजिबल कैरेक्टर के बेसिस पे किया वो हो गया आर्टिफिशियल। नेक्स्ट उसके बाद समझ में आई कि विजिबल कैरेक्टर से के अलावा इंटरनल कैरेक्टर भी है, तो जब एक्सटर्नल के साथ साथ इंटरनल भी आ गया तो कौन सा क्लासिफिकेशन आया? नेचुरल क्लासिफिकेशन। नेचुरल क्लासिफिकेशन और डिटेल्ड है। उसके बाद समझ में आया ह्यूमन को इवोल्यूशन का कंसेप्ट। देखो इस टाइम इवोल्यूशन का कंसेप्ट उतना क्लियर नहीं था, इस टाइम पे भी इवोल्यूशन उतना लाइमलाइट में नहीं था। इवोल्यूशन फोकस में आया later than these two models. तो जब समझ में आया कि ऑर्गेनिजम्स कॉमन एंसेस्टर से आते हैं, ऑर्गेनिज्म इवॉल्व होके आते हैं, so why not use evolution as a classification model. मतलब बेस्ट तो वो होगा ना कि एंसेस्टर के बेसिस पे कौन किससे ब्रांचिंग डिसेंट से आया है, उसी कॉमन एंसेस्टर को लेके ग्रुप बना दो, ठीक है। तो ये जो अप्रोच है ये लेटेस्ट है और ये सबसे सेंसिबल है। तो फाइलोजेनेटिक क्लासिफिकेशन मतलब होता है इवोल्यूशनरी क्लासिफिकेशन। ऐसा क्लासिफिकेशन जो इवोल्यूशन के बेसिस पे बना है उसको क्या बोलते हैं? Phylogenetic model. फाइलोजेनेटिक मॉडल का एक ही कहना है, उन्हीं ऑर्गेनिज्म का ग्रुप बनाएँगे जिनके अंदर कॉमन एंसेस्ट्री हो। मतलब सारे ह्यूमन का एक ग्रुप बना देंगे क्योंकि सारे ह्यूमन कॉमन एंसेस्टर से है, ठीक है, फॉर एग्जाम्पल। तो उसी का ग्रुप बनाएँगे जिसका कॉमन एंसेस्टर हो। मतलब organisms of same taxa, same group के ऑर्गेनिज्म में क्या होना चाहिए? कॉमन एंसेस्टर होना चाहिए, ठीक है। अब देखो इवोल्यूशन सबसे ट्रिकी है। इवोल्यूशन सबसे ट्रिकी इसलिए है क्योंकि इवोल्यूशन दिखता नहीं है। Of course evolution we can, uh, see in the terms of characters, जैसे कि जिसका कॉमन कैरेक्टर है उसका लाइकली क्या है कि कॉमन एंसेस्टर भी होगा, ठीक है। जैसे ह्यूमन और मंकी के कैरेक्टर कॉमन है तो ह्यूमन और मंकी का कॉमन एंसेस्टर भी होगा। लेकिन कभी-कभी ये बहुत मुश्किल हो जाता है क्योंकि ऑर्गेनिज्म अगर ट्रांजिशन कर जाते हैं हैबिटेट में तो उनका जो लुक एंड फील है वो बदल जाता है। जैसे for example dolphin looks like a fish but dolphin actually is a mammal.
ठीक है। तो बहुत सारे इवोल्यूशन को अकाउंट करना सबसे मुश्किल है, स्पेशली प्लांट्स में, ठीक है। तो ये सबसे कॉम्प्लिकेटेड है क्योंकि इवोल्यूशन, इवोल्यूशन के लिए हम लोगों को प्रेजेंट भी पढ़ना है, ठीक है, और पास्ट भी पढ़ना है। इन दोनों में अपने को क्या पढ़ना है? सिर्फ प्रेजेंट, और यहाँ पे प्रेजेंट भी पढ़ना है और पास्ट भी पढ़ना है, और तो और प्रेजेंट को पास्ट के साथ रिलेट भी करना है, तभी तो एस्टेब्लिश हो पाएगा इवोल्यूशनरी रिलेशनशिप। तो phylogenetic system is based upon evolutionary relationship. यही बोलता है कि उन्हीं ऑर्गेनिज्म का एक ग्रुप बनाएँगे, टैक्सा बनाएँगे, जिनमें क्या हो, कॉमन एंसेस्ट्री हो। और ये साबित करना इजी नहीं है, कॉम्प्लिकेटेड है। तो फाइलोजेनेटिक क्लासिफिकेशन में बहुत सारे टूल्स की जरूरत पड़ती है। We require many many tools in phylogenetic classification. और जब टूल आता है तो टैक्सोनॉमी की याद आनी चाहिए, ठीक है। तो देखो टैक्सोनॉमिकल टूल्स जो स्पेशली, स्पेशली फाइलोजेनेटिक क्लासिफिकेशन में हेल्प करते हैं वो कौन से हैं? पहला वाला कौन सा? Numerical taxonomy. Numerical taxonomy obviously study के लिए, थ्योराइजेशन के लिए मॉडल होगा, ठीक है। सो न्यूमेरिकल टैक्सोनॉमी में क्या लिखा है कि न्यूमेरिकल टैक्सोनॉमी की अप्रोच क्या है? बेटा न्यूमेरिकल टैक्सोनॉमी की अप्रोच क्या है? Approach of numerical taxonomy is, देखो इसकी पहली अप्रोच क्या है कि एक दो नहीं, जितना कैरेक्टर पढ़ सकते हैं, जितना ऑब्जर्वेबल कैरेक्टर पढ़ सकते हैं, सारे ऑब्जर्वेबल कैरेक्टर पढ़ लो आप। इसको क्या बोलते हैं? न्यूमेरिकल टैक्सोनॉमी। देखो न्यूमेरिकल में नंबर है, मैक्सिमम नंबर ऑफ कैरेक्टर जब पढ़े जाते हैं तो उसको क्या बोलते हैं, अप्रोच को क्या बोलते हैं, न्यूमेरिकल टैक्सोनॉमी, ठीक है। So numerical taxonomy is very very analytical. One keyword would be कि न्यूमेरिकल टैक्सोनॉमी क्या है, बहुत ही ज्यादा एनालिटिकल है। न्यूमेरिकल टैक्सोनॉमी में हम लोग सारे कैरेक्टर पढ़ते हैं जितना पढ़ सकते। न्यूमेरिकल टैक्सोनॉमी में सारे कैरेक्टर अगर पढ़ते हैं तो कंप्यूटर का यूज करना पड़ेगा। देखो at a time human brain can not store lots of information, ठीक है, तो उसके लिए कंप्यूटर का यूज करना पड़ेगा ताकि प्रिसीजन और एक्यूरेसी मेंटेन रहे। सो, इतने ज्यादा कैरेक्टर पढ़ते, जैसे एक प्लांट के मान लो आप 400 कैरेक्टर पढ़ रहे, so at a time it is not possible for a human to remember all four characters and analyse them. इसलिए क्या करना पड़ता है, use of computer, because here we are relying upon quantitative information. Next, अब कंप्यूटर को बेसिकली कोड समझ में आता है, so codes must be assigned to characters, ठीक है। तो कोई ना कोई प्रोग्रामिंग लैंग्वेज डेवलप करनी पड़ेगी जो कंप्यूटर को एक पर्टिकुलर कैरेक्टर जो है समझाए। नेक्स्ट, इक्वल वेटेज देनी पड़ती है सारे कैरेक्टर को, तो रिलेटिव वेटेज के बजाय इक्वल वेटेज देनी पड़ती है। Each character is given equal weightage या इक्वल इंपॉर्टेंस, ठीक है। देखो sexual characters are generally more important than vegetative characters because vegetative characters change more, sexual characters change less.
लेकिन न्यूमेरिकल टैक्सोनॉमी में sexual as well as asexual दोनों कैरेक्टर्स को इक्वल इंपॉर्टेंस दी जाती है, इसलिए न्यूमेरिकल टैक्सोनॉमी का एक डिमेरिट हो गया, ठीक है। सो न्यूमेरिकल टैक्सोनॉमी में सारे ऑब्जर्वेबल कैरेक्टर्स पढ़े जाते हैं, इसमें कंप्यूटर्स का यूज किया जाता है, इसमें कोड असाइन किए जाते हैं, ठीक है। What kind of codes, not important. Equal weightage दी जाती है हर कैरेक्टर को, क्योंकि because of sheer number of character, क्योंकि इतने ज्यादा कैरेक्टर पढ़े जा रहे हैं, इसलिए हर कैरेक्टर को क्या दी जाती है, इक्वल इंपॉर्टेंस दी जाती है इन क्लासिकल न्यूमेरिकल टैक्सोनॉमी, ठीक है। नेक्स्ट दूसरा वाला क्या आ गया, दूसरी अप्रोच क्या आ गई, साइटोटैक्सोनॉमी। याद रखो ये सब जनरली फाइलोजेनेटिक वाले इवोल्यूशन के केस में यूज होता है। आर्टिफिशियल में क्या साइटोटैक्सोनॉमी, आर्टिफिशियल में तो बेसिक पढ़ रहे हैं ना, नेचुरल में भी उतना बेसिक पढ़ रहे हैं। जरूरत कब पड़ती है इन सब की, स्पेशली इन फाइलोजेनेटिक मॉडल, जब आपको फॉसिल रिकॉर्ड चाहिए, जब आपको पास्ट और प्रेजेंट के ऑर्गेनिज्म में रिलेशन एस्टेब्लिश करना है, तो आ गया साइटोटैक्सोनॉमी। साइटोटैक्सोनॉमी में साइटोलॉजिकल इंफॉर्मेशन का यूज होगा। ये नाम ही सेल्फ एक्सप्लेनेटरी है कि साइटोटैक्सोनॉमी में कैसी इंफॉर्मेशन का, सेलुलर इंफॉर्मेशन का यूज होगा। सेल के अंदर की कुछ कॉमन इंफॉर्मेशन क्या है, क्रोमोसोम नंबर। जैसे कोई एक फॉसिल मिला, उसके कुछ कैरेक्टर प्रेजेंट के ऑर्गेनिज्म से मिल रहे हैं, उसमें हम लोग सेल देखेंगे कि अगर क्रोमोसोम नंबर भी मिल रहा है सो वेरी लाइकली इसका क्या होगा, कॉमन एंसेस्टर। अगर क्रोमोसोम का स्ट्रक्चर मिल रहा है, क्रोमोसोम का बिहेवियर मिल रहा है, वेरी लाइकली ये क्या होगा, सेम ऑर्गेनिज्म या फिर कॉमन एंसेस्टर से होगा, ठीक है। So organisms of common ancestry generally share chromosomal information. देखो क्रोमोसोम नंबर आप समझते हो, क्रोमोसोम स्ट्रक्चर क्या होता है, सुना है बहुत सी क्रोमोसोम कैसी होती है, मेटासेंट्रिक, सब मेटासेंट्रिक, एक्रोसेंट्रिक, टीलोसेंट्रिक। तो क्रोमोसोम का स्ट्रक्चर भी अगर दो ऑर्गेनिज्म का मिल रहा है, very likely they have common ancestor, very likely they are similar organisms, ठीक है। नेक्स्ट क्रोमोसोम का बिहेवियर, तो क्रोमोसोम का बिहेवियर, बहुत सी क्रोमोसोम जो है अलग-अलग सिचुएशन में अलग-अलग बिहेवियर भी देती है, जैसे polytene chromosome, lampbrush chromosome. Now those are not strictly part of NCERT, but remember chromosomes do have certain behavioral aspects, तो क्रोमोसोम का बिहेवियर भी इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट फिर क्या आ गया, कीमोटैक्सोनॉमी। कीमोटैक्सोनॉमी में हम लोग केमिकल्स का यूज करते हैं। अब देखो केमिकल तक जाने की बात तब आती है जब न्यूमेरिकल इनएफेक्टिव हो, साइटो इनएफेक्टिव हो, और ये बहुत आगे का लेवल हो गया। मतलब केमिकल्स के बेसिस पे हम लोग शुरुआत में ही नहीं क्लासिफिकेशन में घुस जाते हैं, केमिकल्स का यूज हम लोग लास्ट में करते हैं, ठीक है। जब साइटोलॉजिकल इंफॉर्मेशन भी हेल्प नहीं करता तब हम लोग इवेंचुअली किसकी तरफ बढ़ने लगते हैं, कीमोटैक्सोनॉमी की तरफ। तो कीमोटैक्सोनॉमी एवरीडे टैक्सोनॉमी नहीं है। कीमोटैक्सोनॉमी का यूज तभी होगा जब कंफ्यूजन इसके बाद भी रहे। तो एनसीईआरटी में क्या लिखा कि chemotaxonomy help, helps to resolve confusions, helps to resolve confusions. Chemotaxonomy का रोल है कंफ्यूजन को रिजॉल्व करना।
ना कि शुरुआत से टैक्सोनॉमी कीमो टैक्सोनॉमी है, ठीक है। So chemotaxonomy helps to resolve confusions. अगर ग्रुप बनाने में बाद में भी कंफ्यूजन है, न्यूमेरिकल टैक्सोनॉमी के बाद भी, साइटोटैक्सोनॉमी के बाद भी अगर कंफ्यूजन है, then we switch to chemotaxonomy. Chemotaxonomy में हम लोग प्लांट के केमिकल्स का यूज करते हैं, ठीक है। ये केमिकल्स जनरली सेकेंडरी मेटाबोलाइट्स होते हैं। कैसे होते हैं? सेकेंडरी मेटाबोलाइट्स, ठीक है। सेकेंडरी मेटाबोलाइट्स वो केमिकल होते हैं बेटा जिसको प्लांट, फंजाई, माइक्रोब्स बनाते हैं, जिनका नॉर्मल हाउस कीपिंग में कोई रोल नहीं है, नॉर्मल प्लांट को सर्वाइव करने में कोई रोल नहीं है, लेकिन फिर भी इकोलॉजिकल इंपॉर्टेंस के लिए कुछ एक्स्ट्रा केमिकल प्लांट बनाता है, जैसे रबर, फ्लेवोनॉइड, ठीक है, कलर्ड पिगमेंट्स, एंथोसाइनिन, ड्रग्स, ये सब हम लोग बायोमोलिक्यूल में पढ़े थे, ठीक है। तो फाइटोकेमिकल्स जब प्लांट बनाता है, फाइटोकेमिकल्स मतलब प्लांट का केमिकल, उसको यूज करके अगर दो ऑर्गेनिज्म सेम फाइटोकेमिकल बना रहा है, अगर दो प्लांट दोनों कैफीन बना रहे हैं, इसका मतलब उन दोनों प्लांट में कुछ तो रिलेशन है, ठीक है। तो it establishes relationship and helps to clear confusion at the molecular resolution, ठीक है। तो ये हो गया हम लोग का टाइप्स ऑफ टैक्सोनॉमी का स्लाइड। अब आगे बढ़ते हैं, let's see what do we have next, ठीक है। अब देखो यहाँ पे अलगी का इंट्रोडक्शन चालू हो गया, ठीक है। प्लांट में ये बताने से पहले मैं आपको वो बता देता कि प्लांट का क्लासिफिकेशन मॉडल हम लोग कैसे लेके चलेंगे, ठीक है। तो प्लांट का क्लासिफिकेशन मॉडल मैं आपको ब्रीफली समझा देता एक बार, ठीक है। चलो, प्लांट में अपने को क्या लेना है, किंगडम प्लांटी, ठीक है। इसमें हम लोग, इसमें मैं आपको पहले एक बार टैक्सा समझा देता कि कैसे कैसे टैक्सा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। किंगडम प्लांटी में हम लोग दो ग्रुप डिलीनिएट कर लेते हैं, ठीक है। पहला ग्रुप कौन सा है? एक्वाटिक प्लांट, वो प्लांट जो पानी में रहते हैं। और दूसरा प्लांट, दूसरा ग्रुप कौन सा है? लैंड प्लांट का। याद है हम लोगों ने बायोलॉजिकल क्लासिफिकेशन चैप्टर में ही पढ़ा था कि प्लांट किंगडम में की एक डेफिनेशन है यूकैरियोट्स विद क्लोरोफिल। क्या बेटा? यूकैरियोट्स विथ क्लोरोफिल, ठीक है। ऐसे यूकैरियोट जिनके पास क्लोरोफिल है उनको हम लोग किसमें इंक्लूड करते हैं? प्लांटी में इंक्लूड करते हैं, ठीक है। किंगडम प्लांटी में सेलुलोज की सेल वॉल होनी चाहिए, किंगडम प्लांटी में क्लोरोप्लास्ट होना चाहिए, ये सब हम लोग पहले ही पढ़ चुके हैं, ठीक है। एनीवेज, किंगडम प्लांटी यूकैरियोटिक का किंगडम है, सेलुलोजिक सेल वॉल का किंगडम है, और उसके पास क्या होता है? क्लोरोफिल होता है, ठीक है। प्लस यहाँ पे मैं लिख देता सेलुलोज की सेल वॉल होती है, सेलुलोजिक सेल वॉल होती है, ठीक है। चलो नेक्स्ट, अब किंगडम प्लांटी के अंदर दो ग्रुप है। पहला ग्रुप कौन सा है? थैलोफाइटा।
थैलोफाइटा, ठीक है। और दूसरा ग्रुप कौन सा है? एम्ब्रायोफाइटा, एम्ब्रायोफाइटा, ठीक है। ये मॉडल बहुत जरूरी है समझना। देखो थैलोफाइटा क्या है? थैलोफाइटा हम लोग बोलते हैं ऐसे प्लांट जिनके पास मोस्टली एक्वेटिक हैबिट है, मतलब टोटली वो एक्वेटिक सिस्टम पे डिपेंडेंट है, ठीक है ना। तो थैलोफाइटा का सिंपल मतलब है थैलस लाइक प्लांट या फिर सिंपल प्लांट्स, ठीक है, सिंपल प्लांट्स, उनमें रूट स्टेम लीफ जैसा कुछ नहीं है, और ये कैसे होते हैं? एक्वेटिक होते हैं। कैसे होते हैं? एक्वेटिक होते हैं। अब इनके लिए हम लोग एक वर्ड और यूज करते हैं because of their aquatic nature, इसी के लिए हम लोग वर्ड क्या यूज करते हैं? अलजी, ठीक है। You can call it, pronounce it as algae, you can pronounce it as algae, does not matter, write the spelling correctly. Embryophyta का टेक्निकली मतलब क्या होता है? अगर ये एक्वेटिक है तो ये वाला कौन सा प्लांट होगा? लैंड प्लांट, ठीक है, लैंड प्लांट्स। अब मेरी बात समझो, बहुत अच्छी एनालॉजी देने वाले, I am going to give you very clear analogy. देखो एनिमल्स कहाँ इवॉल्व हुए? वाटर में। उसके बाद एम्फीबियंस लैंड पे आ गए, एम्फीबियन से रेप्टाइल, बर्ड, मैमल बने, और मैमल में से बहुत से मैमल फिर कहाँ चले गए? वाटर में चले गए। डॉल्फिन ले लो आप, वेल ले लो, बहुत सारे मैमल वापस कहाँ चले गए? पानी में चले गए, ठीक है। उसी तरह से यहाँ पे भी है, प्लांट्स भी कहाँ इवॉल्व हुए? वाटर में इवॉल्व हुए। ये अर्ली प्लांट है, एक्वेटिक प्लांट है। अब फिर वाटर से कुछ प्लांट कहाँ आ गए? लैंड में आ गए, तो उनको क्या बोला? Land plant. लेकिन लैंड प्लांट के अंदर भी बहुत सारे प्लांट हैं जो वापस वाटर के अंदर जाके इवोल्यूशन चालू कर चुके। जैसे for example water lily, water hyacinth, बहुत सारे एक्वेटिक प्लांट है ना, टेरिडोफाइट में साल्विनिया। तो there are so many aquatic plants which are actually technically embryophyte but still live in water, ठीक है। चलो कोई बात नहीं, यहां से शुरू करते हैं, थैलोफाइट से शुरू करते हैं। तो अपने सिलेबस में थैलोफाइटा अलगी में तीन थैलोफाइट्स है। पहला वाला कौन सा है? क्लोरोफाइसी या फिर ग्रीन अलगी। दूसरा वाला कौन सा है? रोडोफाइसी या फिर रेड अलगी। और तीसरा वाला कौन सा है? Phaeophyceae. Phaeophyceae technically means dark algae, लेकिन इसका कॉमन नाम है ब्राउन अलगी, ठीक है। नेक्स्ट एम्ब्रायोफाइट में फिर दो आ जाते हैं, ठीक है। समझने के लिए मैं ग्रुप बना दे रहा हूं। लैंड प्लांट्स में फिर दो तरह के आ जाते हैं। एक जिसके पास जाइलम फ्लोएम नहीं है उसको क्या बोलेंगे? एट्रैकिएट। एट्रैकिएट मतलब क्या होता है? जाइलम फ्लोएम एब्सेंट। ऑब्वियसली ये भी क्या है? एट्रैक, इनके पास भी जाइलम फ्लोएम नहीं है, लेकिन ये land plants without xylem and phloem, इनको क्या बोलते हैं? एट्रैकिएट। जाइलम फ्लोएम मतलब vascular tissues absent, xylem phloem absent.
ठीक है बेटा। अब इसमें एक ही आता है, कौन सा आता है? ब्रायोफाइट्स। ब्रायोफाइट्स अभी थोड़ी देर में हम लोग ब्रायोफाइट भी करेंगे, ठीक है। नेक्स्ट, उसके बाद क्या आ गया? ट्रैकियोफाइट, जिसके पास जाइलम फ्लोएम होगा उसको क्या बोलेंगे? ट्रैकियोफाइट। और ट्रैकियोफाइट में तीन आते हैं, कौन कौन से आते हैं? तीन, टेरिडो, टेरिडोफाइट, जिम्नोस्पर्म और कौन सा? एंजियोस्पर्म, ठीक है। अब इन सब के अंदर अपने अपने ग्रुप हैं, जैसे ब्रायोफाइट के अंदर लीवरवोर्ट, हॉर्नवोर्ट, मॉसेस, टेरिडोफाइट के अंदर सिलोप्सीड, लाइकोप्सीड, स्पिनोसीड और टेरोप्सीड, जिम्नोस्पर्म के अंदर साइकट्स और कोनिफर्स, और एंजियोस्पर्म के अंदर डाइकॉट्स और सबसे एडवांस्ड मोनोकॉट्स, ठीक है। तो ये क्लासिफिकेशन मॉडल है किंगडम प्लांटी का, जो एनसीईआरटी के बेसिस पे है। किंगडम प्लांटी को दो ग्रुप में डिवाइड कर सकते हैं, जो प्लांट अर्ली है, पानी में इवॉल्व हुए, सिंपल प्लांट्स है, अलगी जिसको बोलते हैं, वो तीन में है, क्लोरो, रोडो, फेयो, और ये जो फाइसी सफिक्स है ये किसके लिए है? अलगी के लिए। याद रखो अलगी के लिए ये जो सफिक्स है वो फाइसी है, और अलगी के लिए जो प्रीफिक्स है वो फाइको है। अलगी के लिए प्रीफिक्स क्या है, सफिक्स क्या है? फाइसी। मतलब किसी चीज के बाद में लिखा है फाइसी मतलब अलगी, और इसके लिए प्रीफिक्स क्या है? फाइको। किसी के पहले लिखा है फाइको तो अलगी, जैसे फाइकोबायोंट, ठीक है। नेक्स्ट, अब बात आती है, अब इसके डिस्क्रिप्शन के बाद let us jump to our slide जहां पे हम लोग थे, ठीक है। हाँ ये देखो बेटा, तो अब बात हम लोग कर रहे थे इसी की, अलगी की बात हो रही थी, ठीक है। तो अलगी में सबसे पहले ये देखो, ये लाइकेन है। बेसिकली ये क्या है? लाइकेन। लाइकेन के बारे में ऐसा लिखा है एनसीईआरटी में, लाइकेन में अलगी और फंजाई साथ में रहते हैं। अलगी वाला पार्ट फूड बनाता है, बोलते हैं फाइकोबायोंट, फंजाई वाला पार्ट हेट्रोट्रॉफिक है, शेल्टर देता है अलगी को, प्रोटेक्शन देता है, वाटर मिनरल देता है, उसको बोलते हैं माइकोबायोंट। तो ये लाइकेन का एक इमेज है, और ये स्लॉथ बियर का एक इमेज है। स्लॉथ बियर के ऊपर अलगी ग्रो करती है इस तरह से। तो ऐसा एनसीईआरटी में लिखा है कि स्लॉथ बियर के ऊपर भी अलगी ग्रो करती है। Sloth bear is a mammal, ठीक है, don't be scared. Next, अब देखो अलगी के रिप्रोडक्शन की बात करिए तो जो मेन पॉइंट्स है मैं बता देता, बहुत सिंपल है, ठीक है। अलगी में मोस्ट कॉमन एसेक्सुअल स्पोर कौन सा है? जूस्पोर। देखो ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, नीट में कई बार पूछा है, ठीक है। अलगी का मोस्ट कॉमन एसेक्सुअल स्पोर कौन सा है? जूस्पोर। अब पहली बात, एसेक्सुअल स्पोर क्या होता है, सेक्सुअल स्पोर क्या होता है? एसेक्सुअल स्पोर उसको बोलते हैं, एसेक्सुअल स्पोर उसको बोलते हैं जब वेजिटेटिव सेल मतलब नॉर्मल सेल डायरेक्टली क्या बना ले, स्पोर। तो ऐसे स्पोर को क्या बोलते हैं? एसेक्सुअल स्पोर, ठीक है। This is very very weird but it occurs in lower organisms. होता क्या है, जैसे for example not normal body का सेल है ना, ये सेल निकला और इससे क्या बन गया? नया ऑर्गेनिज्म। It's like saying कि ह्यूमन बॉडी का चीक सेल निकला और चीक सेल से क्या बन गया? नया ह्यूमन। तो जब बॉडी के नॉर्मल किसी सोमैटिक सेल से, जब बॉडी के नॉर्मल वेजिटेटिव सेल से डायरेक्टली स्पोर बन जाए और ये स्पोर निकल के न्यू बॉडी बना ले, मतलब न्यू ऑर्गेनिज्म बना ले, तो पहले तो देखो एक ही ऑर्गेनिज्म के सेल से यूज हुआ और एक ही पेरेंट से न्यू ऑर्गेनिज्म बन गया ना, तो ये एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन है। Most common asexual spore in algae is zoospore. तो जब एक ऑर्गेनिज्म से निकला हुआ सेल आगे चल के एक नया ऑर्गेनिज्म बना ले, तो ऐसे सेल को जो स्पोर के फॉर्म में है उसको क्या बोलते हैं? एसेक्सुअल स्पोर। अब एसेक्सुअल स्पोर में अगर फ्लैजेला होता है तो उसको क्या बोलते हैं? जूस्पोर। तो जूस्पोर कुछ नहीं है, जूस्पोर कुछ नहीं है बेटा, बस मोटाइल एसेक्सुअल स्पोर है, मोटाइल एसेक्सुअल स्पोर है, ठीक है। अलगी में सबसे कॉमन एसेक्सुअल स्पोर कौन सा है? Zoospore. Why do you call it zoo? Because it is motile. बेटा किस तरह का मोटाइल है, सीलिया है या फ्लैजेला? फ्लैजेला होता है। याद रखो सीलिया नहीं होता है, जनरली क्या होता है? फ्लैजेला होता है, ठीक है। And why is it asexual? क्योंकि नॉर्मल वेजिटेटिव सेल ही स्पोर बना लेता है, तो इसको क्या बोलते हैं? एसेक्सुअल। एक पेरेंट से स्पोर बनता है, उसको इसलिए बोलते हैं asexual spore. So most common asexual spore in algae is zoospore. Very good. Next point, vegetative cells of algae transform into motile zoospore. वही जो मैंने बोला उसी को यहाँ पे बोल्ड में लिख भी दिया। नेक्स्ट, सेक्सुअल रिप्रोडक्शन की अगर बात करें तो उसमें सेक्सुअल स्पोर बनेंगे। सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में कैसे स्पोर बनेंगे? सेक्सुअल स्पोर बनेंगे। लेकिन सेक्सुअल स्पोर अपने सिलेबस में नहीं है। रेदर अपने सिलेबस में क्या लिखा है? सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में सिनगैमी कितने तरह की होती है, सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में फर्टिलाइजेशन कितने तरह का होता है। तो तीन तरह का फर्टिलाइजेशन हम लोगों ने पढ़ा पहले भी, और यहाँ पे भी क्या लिखा है, तीन तरह का फर्टिलाइजेशन होता है। पहला वाला कौन सा? आइसोगैमी। देखो बेटा उलोथ्रिक्स में फ्लैजिलेटेड आइसोगैमी है, मतलब उलोथ्रिक्स में क्या होता है कि दो गैमीट है, एक मेल गैमीट दूसरा फीमेल गैमीट, और ये दोनों गैमीट कैसे रहेंगे? फ्लैजिलेटेड रहेंगे। तो जब मेल और फीमेल गैमीट एक जैसे हो आइसो, और दोनों फ्लैजिलेटेड हो, तो फ्लैजिलेटेड आइसोगैमी किसमें है? उलोथ्रिक्स में है। नेक्स्ट दूसरा कौन सा है? Non flagellated isogamy. इसमें क्या होगा कि मेल और फीमेल गैमीट जो है वो दोनों में फ्लैजिला नहीं होगा, दोनों जो है नॉन मोटाइल, दोनों स्टैटिक होंगे, और लेकिन दोनों एक जैसे होंगे। तो ये जो है ये वाला केस किसका केस है? स्पाइरोगायरा का केस है। याद रखो flagellated isogamy is seen in Ulothrix and non flagellated isogamy is seen in Spirogyra. और ये दोनों ही कौन सी अलगी हैं?
ब्राउन है, रेड है या ग्रीन है? ग्रीन है। और ये किस तरह की ग्रीन अलगी है दोनों? ये दोनों फिलामेंटस ग्रीन अलगी है, मतलब इनमें सेल एक के बाद एक सीरीज में होते हैं। सो फिलामेंटस ग्रीन अलगी में ऐसा सवाल आए तो क्या बोलोगे? फिलामेंटस ग्रीन अलगी में सेक्सुअल रिप्रोडक्शन किस तरह का फर्टिलाइजेशन शो करता है? तो आइसोगैमी, ठीक है। नेक्स्ट एनआइसोगैमी का एग्जांपल याद रखो, यूडोरिना, जो एक तरह का ग्रीन अलगी है, ठीक है। Eudorina is a green algae. Next oogamy का एग्जांपल याद रखो, तो ओओगैमी का एग्जांपल ग्रीन अलगी में कौन सा है? वोल्वॉक्स। और ब्राउन अलगी में कौन सा है? फ्यूकस, ठीक है। तो फ्यूकस ब्राउन अलगी है जो ओओगैमी शो करता है, और वोल्वॉक्स ग्रीन अलगी है जो ओओगैमी शो करता है। ओओगैमी में क्या होता है? मेल गैमीट कैसा होता? छोटा होता और मोटाइल होता, और फीमेल गैमीट कैसा होता? लार्ज होता और नॉन मोटाइल होता। फीमेल गैमीट मैक्रोगैमीट होता और ये वाला जो गैमीट है ये माइक्रोगैमीट होता। नोटिस करो आप, एनआइसोगैमी में और ओओगैमी में, ठीक है, मेल और फीमेल गैमीट अलग तरह के हैं और यहाँ पे मेल एंड फीमेल गैमीट एक जैसे हैं। ओओगैमी में स्पेशल केस देखो, यहाँ पे एनआईसो में कुछ भी हो सकता है। ऐसा हो सकता है कि गैमीट शेप में अलग हो, एक का शेप राउंड, दूसरे का शेप स्पिंडल शेप, तो भी क्या हो गया? एनआइसोगैमी। यहाँ पे हो सकता है एक के पास एक फ्लैजेला, दूसरे के पास दो फ्लैजेला, तब भी एनआइसोगैमी। यहाँ ऐसा भी हो सकता है कि एक के पास फ्लैजेला एपाइकल है, दूसरे के पास फ्लैजेला लेटरल है, उस बेसिस पे भी एनआइसोगैमी। तो याद रखो एनआइसोगैमी में मेल एंड फीमेल गैमीट बस अलग होना चाहिए। If they are different we can say it anisogamy. But oogamy is a special case of anisogamy in which male gamete is small and motile, female gamete is large and non-motile. ठीक है, female gamete is macrogamete, male gamete is microgamete. By the way aniso और ओ दोनों को मिला के हम लोग क्या बोल सकते हैं? हेट्रोगैमी भी बोल सकते हैं, ठीक है। और आइसोगैमी को हम लोग होमोगैमी भी बोलते हैं। आइसोगैमी के गैमीट्स को होमोगैमीट्स बोलते हैं। मतलब स्पाइरोगायरा और उलोथ्रिक्स का जो गैमीट है ये होमोगैमीट है, और यूडोरिना, वोल्वॉक्स और फ्यूकस का जो गैमीट है वो हेट्रोगैमीट है। प्लीज रिमेंबर ओओगैमी में क्या होता है कि male gamete is small motile and female gamete is large and non motile, whereas in anisogamy gametes can differ in shape, they can differ only in size, एक छोटा एक बड़ा, they can differ in number of flagella, they can differ in insertion of flagella and so on and so forth. बहुत सारी चीजों में डिफर कर सकते, किसी में भी डिफर करे तो एनाइसोगैमी। देखो इसमें याद रखो कौन सी अलगी है जिसमें तीनों तरह का गैमी पाया जाता है। तो एक ऐसी ग्रीन अलगी है जिसमें आइसोगैमी भी होती, एनआईसो भी होती और ओओगैमी भी होती। वो जो ग्रीन अलगी है उसका जेनेरिक नाम है क्लेमाइडोमोनास, और उसकी जो स्पीसीज है उसमें से कुछ स्पीसीज में क्या होती, आइसोगैमी। क्लेमाइडोमोनास के some species they show isogamy, Chlamydomonas के some species show anisogamy and Chlamydomonas के some species show oogamy. So Chlamydomonas show all the three kinds of gamy in terms of sexual reproduction और फर्टिलाइजेशन। ठीक है, तो अब आगे बढ़ते हैं, let's see what we have in the box. ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अब आ गया ये बहुत ही इंपॉर्टेंट टेबल। देखो ये टेबल ना, दिस टेबल इज मनी। ठीक है, ये बहुत इंपॉर्टेंट टेबल है बेटा, ध्यान से समझना इसको। ठीक है, तो यहाँ पे तीन अलगी के क्लासेस का नाम लिखा है, Chlorophyceae, Phaeophyceae, Rhodophyceae. Very very simple, let's keep it very very simple. ठीक है, क्लोरो का मतलब क्या है, ग्रीन। देखो क्लोरोफिल को क्लोरो क्यों बोलते हैं, क्योंकि वो ग्रीन कलर का पिगमेंट है, उसका ग्रीन क्रोमोफोर है। Next brown algae, Phaeophyceae. Pheo का मतलब होता है डार्क, और ब्राउन अलगी का कलर भी जनरली क्या होता है, dark. Brown is a dark dull colour, so you call it Phaeophyceae. Next Rhodophyceae literally means red algae. ठीक है, अब यहाँ पे डिस्कशन स्टार्ट होने से पहले मैं आपको इसका इवोल्यूशन बता देता हूँ क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट है। ठीक है, सो इवोल्यूशन वाइज कौन सा अलगी प्लांट से ज्यादा मिलता है? क्या प्लांट रेड कलर के होते, क्या प्लांट ब्राउन कलर के होते, या फिर प्लांट ग्रीन कलर के होते? तो जो एम्ब्रायोफाइट है वो तो ग्रीन कलर के होते हैं ना, इसका मतलब प्लांट्स का क्लोजेस्ट रिलेटिव कौन है? ग्रीन अलगी। अब आप नोटिस करो प्लांट में रिजर्व फूड क्या होता है? स्टार्च। ग्रीन अलगी में भी रिजर्व फूड क्या है? स्टार्च। ठीक है, प्लांट में सेल वॉल में क्या होता है? मेनली सेलुलोजिक सेल वॉल, और ग्रीन अलगी में भी क्या है? सेलुलोजिक। देखो प्लांट की सेल वॉल में अल्गिन नहीं होता, पॉलीसल्फेट ईस्टर्स नहीं होते, प्लांट में रिजर्व फूड मैनिटॉल लेमिनरिन नहीं होता, फ्लोरिडियन स्टार्च नहीं होता। Which goes on to tell कि क्लोजेस्ट रिलेटिव लैंड प्लांट का कौन है? Chlorophyceae. Chlorophyceae is closest relative of bryophytes, मतलब अगला तो ब्रायोफाइट है ना प्लांट में, तो closest relative of land plants कौन है, कौन सा अलगी है? ठीक है, क्लोरोफाइसी। क्लोरोफाइसी कौन सी अलगी हो गई? Most evolved algae, now you know it. ठीक है, और सबसे प्रिमिटिव अलगी कौन सी है? In fact Rhodophyceae is the most primitive algae. ये कैसे बोल रहे हैं? क्योंकि याद रखो फोटोसिंथेसिस में हम लोग पढ़ते हैं कि हायर प्लांट्स में लिपिड पिगमेंट है क्लोरोफिल जैसा, और लोअर प्लांट में, या ऐसे बोलो लोअर फोटोसिंथेटिक ऑर्गेनिज्म में प्रोटीन पिगमेंट है फाइकोइरिथ्रिन जैसा। तो फाइकोइरिथ्रिन जो है प्रोटीन पिगमेंट है, देयरफॉर हम लोग से बोलते हैं कि Rhodophyceae is most primitive algae. तो इवोल्यूशन वाइज एक इनडायरेक्ट बहुत अच्छा क्वेश्चन है, कौन सी अलगी सबसे प्रिमिटिव है इवोल्यूशन में? रेड अलगी। उससे ज्यादा इवॉल्व कौन सी है? Let us say all of us will agree brown algae. उसके बाद मोस्ट इवॉल्व अलगी कौन सी है? ग्रीन अलगी। ठीक है, अब देखो दो तीन बातें जो मैं पहले इस टेबल में आपको याद करा दूं।
कौन से दो पिगमेंट है जो तीनों ही अलगी में कॉमन है? तो याद रखो दो पिगमेंट है जो तीनों अलगी में कॉमन है। पहला वाला कौन सा? क्लोरोफिल ए। नोटिस करो, क्लोरोफिल ए तीनों ही अलगी में पाया जा रहा है। इसमें भी क्लोरोफिल ए, ग्रीन में भी, ब्राउन में भी और रेड में भी। तो कौन सा पिगमेंट है जो तीनों अलगी में कॉमन है? Chlorophyll A. और एक और पिगमेंट होता है जो तीनों अलगी में कॉमन है, वो कौन सा है? बीटा कैरोटीन, ठीक है। तो एक बात तो आप याद रख लो, chlorophyll A and beta carotene are universal pigments of all the three algae. तीनों अलगी में कौन सा पिगमेंट पाया जाता है? Chlorophyll A, beta carotene, they are universal pigment of all eukaryotic algae. तीनों ही यूकैरियोटिक अलगी में क्लोरोफिल ए भी होता, बीटा कैरोटीन भी होता, ठीक है। नेक्स्ट, अगर ग्रीन अलगी में भी क्लोरोफिल ए है, ब्राउन में भी क्लोरोफिल ए है, तो ग्रीन का कोई कौन सा क्लोरोफिल स्पेशल क्लोरोफिल है? तो देखो ग्रीन में एक और क्लोरोफिल पाया जाता, क्लोरोफिल बी, जो कि हायर प्लांट में पाया जाता, यूग्लिना में पाया जाता, लेकिन ब्राउन अलगी और रेड अलगी में नहीं पाया जाता। सो रिमेंबर कि ग्रीन अलगी का स्पेशल क्लोरोफिल कौन सा हो गया? बी। ए तो सब में है ना, स्पेशल कौन सा है? Chlorophyll B. Next, brown algae का स्पेशल क्लोरोफिल कौन सा है? सी। और रेड अलगी का स्पेशल क्लोरोफिल कौन सा है? डी। तो याद रखो अगर अरेंज करेंगे इस तरह से ग्रीन ब्राउन रेड में, तो ये अल्फाबेटिकल ऑर्डर में आ जाता है बी सी डी। अगर ग्रीन और ब्राउन और रेड में अरेंज करो आप, जैसा एनसीईआरटी में लिखा है, तो इसका अल्फाबेटिकल ऑर्डर रहता है special chlorophyll of green algae is B, special chlorophyll of brown algae is C, and special chlorophyll for the matter of fact red algae is D, ठीक है। तो ये हो गया स्पेशल क्लोरोफिल। क्लोरोफिल ए तो जनरल क्लोरोफिल है सबका, लेकिन स्पेशल क्लोरोफिल भी याद रखो B C and D for green brown and red alga, ठीक है, अलगी। नेक्स्ट, अब क्या बात आ गई, कलर किस अलगी का किस वजह से आता है। फॉर एग्जाम्पल इसका ग्रीन कलर किस वजह से आता है? So green algae is grass green due to presence of chlorophylls. तो क्लोरोफिल ए का बी का जो कलर है वही ग्रीन अलगी में रिफ्लेक्ट होता है। So which pigment is responsible for green colour of green algae? Chlorophyll. Next, which pigment is responsible for brown colour of brown algae? तो याद रखो फ्यूकोजैंथिन। क्या? Fucoxanthin is responsible for brown colour of brown algae. अगर आप के फोटोसिंथेसिस चैप्टर पढ़े तो आपने पिगमेंट का नाम सुना होगा ज़ैंथोफिल, ठीक है। ज़ैंथोफिल भी लिपिड पिगमेंट होता है, ठीक है, और फ्यूकोजैंथिन एक तरह का ज़ैंथोफिल है। तो ऐसे भी घुमा फिरा के पूछ सकते हैं which is the brown coloured xanthophyll, fucoxanthin. इसको फ्यूकस में डिस्कवर किया था तो नाम क्या पड़ गया? फ्यूकोजैंथिन। फ्यूकस में पाया जाने वाला xanthophyll, but fucoxanthin is a brown coloured lipid pigment. Next, which pigment is responsible for red colour of red algae? तो उसका आंसर क्या है? फाइकोइरिथ्रिन। इसको हम लोग टेक्निकली आर फाइकोइरिथ्रिन भी बोलते हैं, ठीक है। और देखो इसमें एक यूनिक बात है, इसमें यूनिक बात क्या है, कि क्लोरोफिल बी या कोई भी क्लोरोफिल, कोई भी ज़ैंथोफिल, ठीक है, इवन बीटा कैरोटीन, ये सारे के सारे लिपिड हैं, लेकिन केमिकल वाइज प्रोटीन पिगमेंट कौन सा है? फाइकोरिथ्रिन। तो याद रखो किसमें प्रोटीन पिगमेंट पाया जाता है? रेड अलगी में प्रोटीन पिगमेंट पाया जाता है। So R phycoerythrin is a protein pigment, rest other pigments are lipid, oily pigments, ठीक है। चलो छोड़ो। नेक्स्ट अब आते हैं रिजर्व फूड पे। तो किसका रिजर्व फूड लैंड प्लांट से मिलता है? ग्रीन अलगी का। ग्रीन अलगी में रिजर्व फूड क्या है? स्टार्च, ठीक है। स्टार्च के जैसा ही और ज्यादा ब्रांच एक होता है, इसको बोलते हैं floridean starch. This is more branch than starch, ठीक है ना। नेक्स्ट ब्राउन अलगी में क्या आता है? लैमिनेरिन मैनिटॉल। देखो ब्राउन अलगी में एक अलगी है लेमिनेरिया, ठीक है, लेमिनेरिया सार्गैसम एक्टोकार्पस, ठीक है। तो जो लेमिनेरिया का रिजर्व फूड है लेमिनेरिन, उसी के बेसिस पे नाम पड़ गया, और मैनिटॉल एक तरह का पॉलीऑल है, उसके बेसिस पे नाम पड़ गया, ठीक है। नेक्स्ट अब बात कर लेते हैं हम लोग थोड़ा सा क्लोरोफाइसी के सेल वॉल के बारे में। तो याद रखो क्लोरोफाइसी में सेल वॉल सेलुलोज की होती है, लेकिन अभी हम लोग देखेंगे बाहर से एक लेयर पेक्टोज की भी होती है। सो, अंदर की लेयर किसकी होती है? सेलुलोज की, और बाहर की लेयर किसकी होती है? पेक्टोज की, ठीक है। नेक्स्ट फेओफाइसी में क्या होता है? फेओफाइसी में जनरली अंदर की लेयर किसकी होती है? सेलुलोज की, और बाहर की लेयर किसकी होती है? अल्गिन की। और याद रखो अल्गिन जो है ना, ये एक जेल लाइक कंपाउंड है। देखो सेलुलोज एक फाइबर है, लेकिन अल्गिन जो है ना, ये जेल लाइक कंपाउंड है, एक तरह का हाइड्रोकोलाइड है जो पानी को होल्ड करता है, अपने अंदर पानी को होल्ड करके जेल बन जाता है। नेक्स्ट रोडोफाइसी में सेल वॉल किसकी होती? रोडोफाइसी में सेल वॉल होती सेलुलोज की, पेक्टिन की। Please don't confuse pectose with pectin, they are similar in name but different in their chemical form. तो पेक्टोज अलग चीज है, पेक्टिन अलग चीज है। ग्रीन अलगी में पेक्टोज है, रेड अलगी में पेक्टिन है, दे आर नॉट सेम। और एक और चीज होती है पॉलीसल्फेट ईस्टर, ये एक एस्टेरिफाइड पॉलीमर है, बायोपॉलीमर है, ठीक है। एनीवेज पॉलीसल्फेट ईस्टर किसकी स्पेशलिटी है? सेल वॉल ऑफ रोडोफाइसी, ठीक है। लैमिनरिन मैनिटॉल किसकी स्पेशलिटी है? Reserve food of brown algae. तो ऐसा घुमा फिरा के बेसिक क्वेश्चन आते हैं। नेक्स्ट फ्लैजिलेशन की बात करते हैं। तो किसमें फ्लैजिला एकदम एब्सेंट होता है? रेड अलगी में फ्लैजिला होता ही नहीं। अच्छा अभी तो पढ़ा कि जो स्पोर होते हैं जिसमें फ्लैजिला होता है उसको जूस्पोर बोलते हैं। अगर रेड अलगी में फ्लैजिला ही नहीं है तो रेड अलगी में जूस्पोर भी नहीं है। तो क्योंकि रेड अलगी में फ्लैजिलेशन एब्सेंट है, इसीलिए रेड, रेड, रेड अलगी में जूस्पोर्स भी क्या है? एब्सेंट है। Which algae does not have zoospores? Red algae, because zoospores require flagella and Rhodophyceae red algae have no instance of flagella anywhere in their cells. कभी भी लाइफ साइकिल में उनके फ्लैजिला आता ही नहीं है। Red algae are totally flagella less. Next देखो इस पे और डिस्कशन करूंगा मैं क्लोरोफाइसी और फेओफाइसी का। क्लोरोफाइसी में क्या कंडीशन है? Two to eight equal apical flagellation.
इसका मतलब है two to eight equal apical flagellation का एक बड़ा सिंपल सा मतलब है, वो ये है कि देखना, मान लो ये क्या है, अलगी का सेल है, ठीक है, हाँ it should be green algae, ठीक है। तो मान लो कि अलगी का सेल है, ग्रीन अलगी का सेल है, ठीक है, मैं कुछ सेल्स बना दे रहा हूं, ठीक है। तो इसको आप क्या बोलोगे, एपाइकल पोजीशन, इसको क्या बोलोगे, लेटरल पोजीशन बोल सकते हैं ना। इसको क्या बोलेंगे, एपाइकल, इसको क्या बोलेंगे, साइडवेज वाले को लेटरल पोजीशन, ठीक है। अब चलो, अगर दो फ्लैजिला हो गया, ठीक है, दो से ज्यादा जनरली इवन नंबर में होता है, चार फ्लैजिला हो गया, ठीक है, रेयरली छह फ्लैजिला हो गया, और इवन मोर रेयरली मान लो आठ फ्लैजिला हो गया। तो ऐसे फ्लैजिलेशन को आप क्या बोलोगे, टू टू एट, देखो इवन नंबर में है जनरली, वन के मल्टीपल में फ्लैजिला नहीं है, टू टू एट इक्वल, देखो सारे फ्लैजिला बराबर है, ऐसा नहीं है कि एक फ्लैजिला बड़ा है और दूसरा फ्लैजिला छोटा है, ऐसा नहीं है कि एक फ्लैजिला यहां से है दूसरा फ्लैजिला यहां से है, नहीं, ऐसा नहीं है। तो क्या कंडीशन है कि कई सारे फ्लैजिला है, ठीक है, लेकिन सारे फ्लैजिला के जो पोजीशन है वो एपाइकल है, किसी की साइडवेज नहीं है, और सारे फ्लैजिला क्या है, बराबर है। इसको हम लोग बोलते हैं बेटा आइसोकॉन्ट फ्लैजिलेशन। क्या बोलते हैं, आइसोकॉन्ट फ्लैजिलेशन, ठीक है। ये किसमें देखा जाता है, ग्रीन अलगी में देखा जाता है। सारे फ्लैजिला बराबर साइज के हैं और सबकी पोजीशन भी एक है, और नंबर में कितने हैं, two to eight. Now compare this to human sperm. Human sperm में क्या होता है बेटा, एक फ्लैजिला होता है ऐसा, ठीक है। तो ये एक फ्लैजिला कहानी अलग है, टू टू एट कहानी अलग है, इसको ओपिस्थोकॉन्ट बोलते हैं, ये अलग चीज होती है, ये हम लोग नहीं पढ़े। ग्रीन अलगी में क्या है, वन फ्लैजिला नहीं है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। ग्रीन अलगी में कितना फ्लैजिला है, two to eight equal apical, इसको हम लोग बोलते हैं isokont flagellation. Next brown algae में कुछ और देखने के, do I have brown colour, no I don't have brown colour, so I use white colour instead, ठीक है। तो ब्राउन अलगी में क्या देखने के लिए मिलता है, ब्राउन अलगी आप देखो इसकी शेप कुछ ऐसी होती है, किडनी जैसा, ठीक है। नेक्स्ट, एक फ्लैजिला इसका एपाइकल होता है, लेकिन दूसरा फ्लैजिला क्या होता है इसका, लेटरल होता है, और दोनों फ्लैजिला नेचर में भी क्या होते हैं, अलग-अलग होते हैं, इस तरह से, ठीक है। तो याद रखो ब्राउन अलगी की कंडीशन ऐसी है, ब्राउन अलगी में कितने फ्लैजिला हैं, टू टू एट है या टू है, टू है, ठीक है। इक्वल है या अनइक्वल है, अनइक्वल है। और ब्राउन अलगी में जो फ्लैजिला है उसकी पोजीशन क्या है, एक की एपाइकल है और दूसरे की लेटरल है, ठीक है। सो ब्राउन अलगी में फ्लैजिलेशन क्या है, टू Unequal, look at this and look at, they are unequal in size as well as their structure. इस फ्लैजेला में हेयर्स है, ठीक है, ये फ्लैजेला स्मूथ है, ये फ्लैजेला हेयरी है, ठीक है। Next, two unequal different lateral flagella. और ये सेल की जो शेप है ना, इसको हम लोग बोलते हैं पियर शेप। क्या? Pear shape. ब्राउन अलगी में कैसी शेप होती है सेल की, जूस्पोर की स्पेशली पियर शेप। और ये पियर शेप के लिए एक वर्ड और यूज होता है, पायरीफॉर्म, ठीक है। पियर फ्रूट के नाम पे पड़ा, ऐसा पियर फ्रूट होता है ना, इसी के नाम पे पड़ा पायरीफॉर्म, ठीक है। तो एक फ्लैजेला कहाँ हो जाएगा, पियर के एपेक्स से, एक फ्लैजेला कहाँ निकलेगा, पियर से लेटरली निकलेगा। So two unequal lateral flagellation is characteristic of brown algae. तो ब्राउन अलगी में कौन सा फ्लैजिलेशन हो गया, आइसोकॉन्ट नहीं बेटा, हेटेरोकॉन्ट फ्लैजिलेशन हो गया, ठीक है। इसको क्या बोलते हैं, कौन सा flagellation, heterokont flagellation, flagellation with pyriform cells, ठीक है ना। तो ये किसका फीचर हो गया, ब्राउन अलगी का फीचर हो गया। याद रखो अनइक्वल फ्लैजेला किसमें है, ब्राउन अलगी में है, ठीक है। चलो वापस हम लोग अब डिस्कशन को आगे ले चलते हैं, ठीक है। हाँ, now we also have to worry about this 2 to 8 equal apical, focus on the word equal, equal मतलब आइसोकॉन्ट, बराबर, all flagella are equal. Next, two unequal, focus on the word unequal, different, heterokont, ठीक है। और यहाँ पे तो फ्लैजेला ही नहीं है, तो इसको आप लोग क्या बोल सकते हो, एकॉन्ट फ्लैजिलेशन, एकॉन्ट फ्लैजिलेशन, ठीक है। अब बात आ गई हैबिटेट की। तो ग्रीन अलगी मोस्टली कहाँ रहती है, फ्रेश वाटर में, और ग्रीन अलगी बहुत सारी मेराइन वाटर में भी रहती है, सॉल्ट वाटर में। लेकिन ग्रीन अलगी एस्टुअरीज में भी पाई जाती है। एस्टुअरीज मतलब ब्रैकिश वाटर, एस्टुअरीज उसको बोलते हैं जहां पे रिवर वाटर ओशन वाटर मिलता है और वहां पे जो वाटर बनता है उसका ऑस्मोलैरिटी रिवर वाटर से ज्यादा होता है, ओशन वाटर से कम होता है। सो ब्रैकिश वाटर के अंदर सॉल्ट कंटेंट रिवर वाटर से ज्यादा है लेकिन ओशन वाटर से कम है, क्योंकि ये वो दोनों का बफर है बेसिकली। दोनों जहां पे रिवर ओशन में मिलती है वहां पे एस्टुअरी बनती है, उसके वाटर को क्या बोलते हैं, ब्रैकिश वाटर। देखो ब्राउन अलगी जो है वो फ्रेश वाटर में रेयर है और ब्रैकिश और सॉल्टी में ज्यादा कॉमन है। तो आप बोल सकते हो कि brown algae are mostly marine. Next, Rhodophyceae fresh water में कुछ पाए जाते हैं और सॉल्ट वाटर में मोस्ट पाए जाते हैं। तो as you can see, Phaeophyceae and Rhodophyceae are more common in salt waters and brackish water, whereas green algae is more common in fresh water. अब ग्रीन अलगी लाइक ऑर्गेनिज्म भी ज्यादा कहाँ होते हैं, फ्रेश वाटर में। For example Euglena is more common in fresh water and Euglena is very similar to green algae, ठीक है। और dinoflagellate is actually very similar to brown algae and dinoflagellate is found in marine condition. तो जो ऑर्गेनिज्म इन अलगी से सिमिलर है ना, उनका हैबिटेट भी क्या होता है, सिमिलर होता है, ठीक है। So brown algae and red algae are mostly marine, they love salty conditions, whereas Chlorophyceae likes fresh water conditions. तो हम लोग कुछ कुछ, अ, अलगी के बारे में बातें करते हैं, उसके बाद क्लोरोफाइसी, फेओफाइसी वगैरह, और फिर एनसीईआरटी के टेक्स्ट पे आ जाएंगे, ठीक है। देखो क्लोरोफाइसी मतलब ग्रीन अलगी, सबसे पहले तो ग्रीन अलगी क्या-क्या हो सकता है, ठीक है। सो ग्रीन अलगी में सबसे पहले याद रखो उनका एग्जाम्पल। कोई भी अलगी पढ़ रहे ना बेटा, सबसे पहले एग्जाम्पल ही पढ़ लो, सबसे अच्छा। The best is to study example first, ठीक है। तो क्लोरोफाइसी में सबसे पहले कौन-कौन से वैरायटी है, सिंगल सेल्ड ग्रीन अलगी कौन-कौन से हैं, क्लेमाइडोमोनास, क्लोरेला, ठीक है। Chlamydomonas, Chlorella, they are single celled eukaryotic green algae, ठीक है। नेक्स्ट कॉलोनियल कौन सा है, वॉल्वॉक्स, इसका भी हम लोग फोटो देखेंगे वॉल्वॉक्स का। वॉल्वॉक्स ऐसा फुटबॉल जैसा होता, कॉलोनी में एग्जिस्ट करता। एक होता है बड़ी कॉलोनी, मदर कॉलोनी, उसी के अंदर बनती है छोटी-छोटी डॉटर कॉलोनीज। नेक्स्ट फिलामेंटस, अभी दो थे ना, उलोथ्रिक्स, उलोथ्रिक्स क्या था, फ्लैजिलेटेड आइसोगैमी, और स्पाइरोगाइरा ये क्या था, non flagellated isogamy. Next thalloidal, thalloidal मतलब मल्टी सेलुलर, तो ये कौन सा होगा, कारा, ठीक है, Chara, some people call it Chara. Next unicellular वाला कौन सा है, क्लेमाइडोमोनास क्लोरेला, ये सिंगल सेल्ड होंगे ऐसा, ठीक है। नेक्स्ट कॉलोनियल कौन सा है, वोल्वॉक्स। वोल्वॉक्स ऐसा कॉलोनी में सेल एग्जिस्ट करेंगे, याद रखो कॉलोनी के सेल्स आपस में टच नहीं होते हैं, बल्कि कॉलोनी के सेल्स जो है एक कॉमन बायोफिल्म के अंदर या कॉमन म्यूसिलेज के अंदर या कॉमन प्रोटीन मैट्रिक्स के अंदर प्रेजेंट होते हैं इस तरह से। अगर एक सेल को अलग कर दो इट विल नॉट सर्वाइव, लेकिन अगर कॉलोनी में रहेगा it will survive. This is speciality of Volvox, ठीक है। वोल्वॉक्स कॉलोनियल है। उलोथ्रिक्स स्पाइरोगाइरा कैसे होते हैं, ये फिलामेंटस है, सेल्स जो है इस तरह से सीरीज में जुड़ जाते हैं, इसको क्या बोलते हैं, filamentous, uh, arrangement of cells. Next thalloidal, thalloidal में कौन सा आता है, कारा, ये ऑब्वियसली मल्टी सेलर होगा, मतलब इसके सेल्स जो है जुड़े भी होंगे और इस तरह से कुछ कुछ टिश्यू लाइक स्ट्रक्चर बना लेंगे, तो टिश्यू लाइक वाले को क्या बोलते हैं, थैलॉइडल। मेंबर्स जो ग्रीन अलगी के मेंबर्स हैं उनका सेल वॉल, उनका रिजर्व फूड, उनका क्लोरोफिल, उनका क्लोरोप्लास्ट सबसे ज्यादा किससे मिलता है, लैंड प्लांट से। So green algae land plant के क्लोजेस्ट रिलेटिव है और सबसे पुराना अलगी कौन सा है, रेड अलगी, ये भी याद रखो। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्लोरोफाइसी में देखो क्या लिखा है, कलर वगैरह की बात लिखी है। सो क्लोरोफाइसी का जो कलर है वो घास के जैसा ग्रीन है, ग्रास ग्रीन। ये ब्राउन अलगी का ब्राउन कलर किससे आया, फ्यूकोजेंथिन। रेड अलगी का रेड कलर किससे आया, आर फाइकोइरिथ्रिन। उसी तरह से ग्रीन अलगी का ग्रीन कलर कैसे आया, क्लोरोफिल ए बी से आया। क्लोरोफिल ए और क्लोरोफिल बी की वजह से ग्रीन अलगी का कलर क्या है, ग्रीन, ठीक है। Next they have definite chloroplast. देखो एक बात लिखी है एनसीईआरटी में, इस पे ध्यान नहीं जाता, मैं बता दे रहा।
ग्रीन अलगी का जो क्लोरोप्लास्ट है वही प्रॉपर क्लोरोप्लास्ट है। ब्राउन अलगी और रेड अलगी में एक्चुअली क्लोरोप्लास्ट है ही नहीं, प्रिमिटिव क्लोरोप्लास्ट है। जैसे रेड अलगी के क्लोरोप्लास्ट को हम लोग रोडोप्लास्ट बोलते हैं, उसका स्ट्रक्चर वगैरह बहुत अलग है। और ब्राउन अलगी के भी क्लोरोप्लास्ट को हम लोग फियोप्लास्ट बोलते हैं। सो, पहली बार डेफिनेट क्लोरोप्लास्ट किसमें आया? ग्रीन अलगी में आया। और हायर प्लांट में ब्रायोटेरिडो जिम्नो एंजियो में भी क्लोरोप्लास्ट है। तो क्लोरोप्लास्ट ब्राउन में और रेड में टेक्निकली नहीं है, ठीक है। ओरिजिन ऑफ क्लोरोप्लास्ट जब आप पढ़ोगे तो रेड अलगी में क्लोरोप्लास्ट नहीं है, ब्राउन अलगी में भी क्लोरोप्लास्ट नहीं है, उनके अंदर टेक्निकली रोडो और फियोप्लास्ट है। पहली बार क्लोरोप्लास्ट क्लोरोफाइसी में आया और ये एनसीईआरटी में लिखा है कि they have definite chloroplast. Brown algae red algae में तो नहीं लिखा कि they have definite chloroplast, लेकिन यहाँ क्या लिखा, they have definite chloroplast, whereas brown algae and red algae have primitive plastid. ये मैंने अपने से जोड़ दिया। नेक्स्ट, क्लोरोप्लास्ट की शेप बहुत इंटरेस्टिंग है ब्राउन अलगी में। देखो हायर प्लांट में क्या होता है, हायर प्लांट में मोस्टली लेंस शेप्ड होता है क्लोरोप्लास्ट। लेंस शेप समझते हो आप, इस तरह का लेंस शेप क्लोरोप्लास्ट होता, ठीक है। लेकिन अलगी में, ग्रीन अलगी में क्लोरोप्लास्ट की शेप बहुत तरह की है। जैसे डिस्क लाइक हो सकता है, डिस्क समझते हो सीडी। अब आप लोग के जमाने में कॉम्पैक्ट डिस्क सीडी नहीं है, लेकिन but you know what is CD shape, ठीक है। नेक्स्ट प्लेट लाइक हो सकता, मतलब these two are flat geometries. Next reticulate हो सकता, रेटिकुलेट मतलब नेटवर्क लाइक, ठीक है, कैसा, नेटवर्क लाइक, नेटवर्क लाइक मतलब कॉम्प्लिकेटेड, ठीक है। कप शेप्ड हो सकता, और याद रखो कप शेप्ड किसमें होता है, ये याद रखना है। Cup shaped chloroplast is found in Chlamydomonas, cup shaped Chlamydomonas, ठीक है। क्लेमाइडोमोनास एक ऐसा ग्रीन अलगी है जिसका क्लोरोप्लास्ट कप शेप्ड होता है। This something to be remembered. Next spiral, spiral किसमें होगा, you have one second to guess. Spiral होगा स्पाइरोगायरा में, ठीक है। रिबन शेप्ड एटसेट्रा, बहुत सारी ज्योमेट्रीज है, उलोथ्रिक्स में अलग और जाइगोनेमा में अलग। सो रिमेंबर कि ये जो क्लोरोप्लास्ट की शेप है, various shapes of chloroplast are observed in, definite chloroplasts are observed in, grass green colour is observed in Chlorophyceae और मेंबर्स ऑफ ग्रीन अलगी, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। Next what do we have, next अपने पास है क्लोरोफाइसी का डिस्क्रिप्शन थोड़ा बहुत। तो ज्यादातर मेंबर जो क्लोरोफाइसी के हैं उनके क्लोरोप्लास्ट के स्ट्रोमा में पायरेनॉइड पाए जाते हैं। इंटरेस्टिंग, देखो ये ग्रीन अलगी का क्लोरोप्लास्ट है, इसके अंदर एक होगा आउटर मेम्ब्रेन, फिर होगा इनर मेम्ब्रेन, फिर होगा थाइलाकॉइड मेम्ब्रेन। लेकिन स्ट्रोमा में इसके अंदर बॉडीज पाए जाते हैं जिनको क्या बोलते हैं, पायरेनॉइड। और याद रखो पायरेनॉइड जो है ना वो कुछ ब्रायोफाइट में भी पाए जाते हैं, मतलब ये कनेक्टिंग लिंक हो गया प्रेजेंस ऑफ पायरेनॉइड ब्रायोफाइट में और ग्रीन अलगी में, which shows कि bryophytes have evolved from green algae, ठीक है। सो पायरेनॉइड क्या होते हैं, पायरेनॉइड स्ट्रोमा में पाए जाने वाले ग्रेन्यूल्स होते हैं जिसके अंदर अंदर एंजाइम होता है प्रोटीन का बना हुआ रोबिस्को, और बाहर बाहर स्टार्च की शीथ होती है। तो उसमें क्या लिखा है यहाँ पे, pyrenoids contain protein besides starch. मतलब कहने का मतलब अंदर अंदर इनके प्रोटीन होता है और बाहर बाहर क्या होता है, स्टार्च होता है, ठीक है। तो याद रखो they are involve in something called as carbon dioxide concentration mechanism, लेकिन वो अपने सिलेबस में नहीं है। बस इतना याद रखो कि pyrenoids are internally made up of protein, it is almost 99% rubisco, and then externally they have a sheath of starch. तो एनसीईआरटी में लिखा है pyrenoids contain protein besides starch, ठीक है, प्रोटीन होता है उसके साथ साथ स्टार्च भी होता है, ठीक है। Main reserve food green algae के मेंबर्स में स्टार्च है, लेकिन अलगी में और भी तरह के रिजर्व फूड हो सकते हैं ग्रीन अलगी में स्पेशली। कुछ का एग्जांपल क्या हो गया, oil droplet, and oil droplet का मतलब आप लिपिड से भी ले सकते हो, ठीक है। सो कौन से अलगी में लिपिड रिजर्व फूड होता है, बहुत से अलगी में होता है, one good example is green algae, ठीक है। सो मेन रिजर्व फूड क्या है, स्टार्च। रिमेंबर ब्राउन अलगी में लेमिनेरिन, मैनिटॉल, और रेड अलगी के अंदर फ्लोरिडियन स्टार्च, जिसमें से स्टार्च जो है वो सबसे ज्यादा लैंड प्लांट के रिजर्व से मिलता है, ठीक है। नेक्स्ट हम लोग देख लेते हैं अब, अ, एक दो कैरेक्टर और देख के फिर एनसीईआरटी पे आ जाते हैं, ठीक है, तो अच्छा होगा। नेक्स्ट, ग्रीन अलगी के पास रिजिड सेल वॉल है। देखो ब्राउन अलगी के पास भी सेलुलोज है लेकिन बाहर स्लाइमी है, अल्गिन है। रेड अलगी में भी पॉलीसल्फेट ईस्टर वगैरह होते हैं, लेकिन ग्रीन अलगी के पास ऐसा लिखा है एनसीईआरटी में रिजिड सेल वॉल है, जिसमें टू लेयर्स होते हैं। इनर लेयर किसकी बनी होती, सेलुलोज की। आउटर लेयर किसकी बनी होती, पेक्टोज की। Don't confuse pectose with pectin. Pectin is a feature of red algal cell wall, whereas pectose is the feature of outer layer of green algal cell wall, ठीक है। Vegetative reproduction takes place by fragmentation. Fragmentation जानते हो ना आप, टूट जाने को क्या बोलते हैं, फ्रैगमेंटेशन। यूजुअली अलगी हो या फंजाई हो, टूट जाता है, अलग हो जाता है, उसको क्या बोलते हैं, फ्रैगमेंटेशन। और by formation of different types of spores, and you know that most common of asexual spores in algae are zoospore with 2 to 8 equal apical flagellation in case of green algae. Asexual reproduction कैसे होगा, फ्लैजिलेटेड जूस्पोर से। और क्या आप बता सकते हो फ्लैजिलेशन क्या होगा, 2 to 8 equal apical, produced inside zoosporangium. देखो जूस्पोर कभी भी जब बनते हैं ना तो ओपन में नहीं बनते हैं। ये कंसेप्ट हम लोग बायोलॉजिकल क्लासिफिकेशन में पढ़ते हैं कि zoospores are always endogenous. उधर फंजाई में पढ़ते हैं कोनिडिया एक्सोजीनस होता है, ठीक है, बेसिडियोस्पोर एक्सोजीनस होते हैं, बट रिमेंबर जूस्पोर्स कहीं पे भी बनते हैं, दे आर ऑलवेज एंडोजीनस, ठीक है। So can you give me example of endogenous asexual spore which is also flagellated? तो उसका एग्जाम्पल क्या हो गया, जूस्पोर। तो जूस्पोर के लिए कुछ वर्ड है जो आप अपने दिमाग में ऐसे बैठा लो, बहुत काम का है। जूस्पोर के लिए एक वर्ड क्या हो गया, फ्लैजिलेटेड, ये तो इसका डिफाइनिंग फीचर हो गया जूस्पोर, ठीक है। दूसरा वर्ड क्या है, एसेक्सुअल।
ठीक है। तीसरा वर्ड क्या है? एंडोजीनस। एंडोजीनस का मतलब क्या है बेटा? स्पोरेंजियम के अंदर बनता है। अब क्योंकि ये जूस्पोर है इसलिए इसके स्पोरेंजिया को, इसके वॉल को बोलते हैं जूस्पोरेंजियम, ठीक है। तो चलो अब एनसीईआरटी पे आते हैं, ठीक है, एनसीईआरटी पे आते हैं फियोफाइसी के लेवल से। तो bring our discussion to NCERT. देखो बेटा यहाँ पे कुछ फिगर दिए हुए, ये वोल्वॉक्स का वो फिगर है जिसके बारे में बात कर रहा था। वोल्वॉक्स ऐसा कॉलोनियल ग्रीन अलगी है जिसके अंदर ओओगैमी होती है, ठीक है। तो वोल्वॉक्स में क्या देखने को मिल रहा है? पेरेंट कॉलोनी, उसके अंदर क्या बनी? Daughter colony. Isolated cells of Volvox do not survive, लेकिन अगर आप इसको एक कॉलोनी के फॉर्म में रखो दे डू सर्वाइव। नेक्स्ट फिर क्या आ गया? ये उलोथ्रिक्स है, ठीक है। तो ये अगर आप देखो तो फिलामेंटस ग्रीन अलगी है। नेक्स्ट यहाँ पे कुछ ब्राउन अलगी वगैरह बने हुए हैं जो हम लोग डिस्कशन करने वाले ब्राउन अलगी का। तो ब्राउन अलगी को देखो यहाँ एनसीईआरटी से हम लोग रिव्यू कर लेते हैं, ठीक है। ब्राउन अलगी के बारे में क्या लिखा है? Members of Phaeophyceae are found primarily in fresh water या फिर marine condition, marine condition, primarily in marine habitats, brackish water में भी और सॉल्ट वाटर में भी। They show great variation in size and form. तो brown algae generally green algae से बड़े होते हैं, ठीक है। बहुत से होते हैं जो फिलामेंटस होते हैं। One good example is Ectocarpus. Ectocarpus जो है ये यूनिसेलुलर नहीं है, थैलॉइडल भी नहीं है, फिलामेंटस है। मतलब स्पाइरोगायरा उलोथ्रिक्स के जैसा ब्राउन अलगी में कौन है? एक्टोकार्पस, ठीक है। और ये बहुत स्लाइमी होता है और ब्रांच्ड होता है, तो आप ऐसे इमेजिन कर सकते हो कि इस तरह का होता है बेटा, फिलामेंटस और प्लस ब्रांच भी होता है, ऐसा होता है एक्टोकार्पस, ठीक है। I don't have a figure to show you, लेकिन ऐसा करके होता है, ठीक है, Ectocarpus. In fact it should not be purple, should be brown, ठीक है। नेक्स्ट, अब दूसरा वाला कौन सा है? हाईली ब्रांच्ड, प्रोफ्यूजली ब्रांच, मतलब highly branch forms like kelps. Kelps का नाम चाहो तो आप लिख लो, दूसरे चैप्टर में आया है मैक्रोसिस्टिस, ठीक है, मैक्रोसिस्टिस। और जानते हो केल्प्स जो होते हैं ना, ये one of the largest plants होते हैं, क्योंकि ये बहुत बड़े हो सकते हैं पानी में, समुंदर में अंदर अंदर ये हंड्रेड्स ऑफ मीटर्स के हो सकते हैं। So they are definitely some of the largest organisms and some of the largest plants, ठीक है। Next, they possess chlorophyll A, special chlorophyll कौन सा है? सी, ब्राउन अलगी का। कैरोटिनॉइड्स एंड ज़ैंथोफिल, ठीक है। कैरोटिनॉइड कौन सा होता है बता सकते क्या? बीटा कैरोटीन, ठीक है। और ज़ैंथोफिल कौन सा होता है ब्राउन अलगी में? फ्यूकोज़ैंथिन, ठीक है। Remember fucoxanthin was responsible for brown colour of brown algae. अगर फ्यूकोज़ैंथिन कम होगा तो ब्राउन अलगी में क्लोरोफिल का कलर झलकेगा, मतलब ग्रीन कलर झलकेगा। लेकिन अगर फ्यूकोजैंथिन ज्यादा होगा तो ग्रीन अलगी ब्राउनिश हो जाएगा, ठीक है। तो याद रखो क्या लिखा है, they vary in colour from olive green to brown depending upon amount of fucoxanthin which is a xanthophyll pigment, ठीक है। तो उनका जो कलर होता है वो ओलिव ग्रीन होता है। ओलिव ग्रीन कब होता है? जब फ्यूकोजैंथिन कम होता है तो क्लोरोफिल का ग्रीन झलकता है, लेकिन जैसे जैसे फ्यूकोजैंथिन बढ़ेगा वैसे वैसे ब्राउनीनेस उनके अंदर बढ़ेगी, ठीक है। It's like baking a bread, ठीक है। नेक्स्ट, अब आगे बढ़ते हैं। तो यहाँ पे भी बहुत कुछ लिखा है, can not neglect any line. Let's see what lines do we have to go through. हाँ, नेक्स्ट, फूड किस फॉर्म में स्टोर होता? Complex for carbohydrate, laminarin, mannitol. No need to go through their structures, लेकिन याद रखो लेमिनेरिया का फूड लेमिनेरिन, दूसरा फूड क्या है? मैनिटॉल। नेक्स्ट, वेजिटेटिव सेल में सेलुलोजिक वॉल होती है जिसमें बाहर से कवरिंग होती अल्गिन की। याद रखो इनर लेयर सेलुलोज की ब्राउन में भी है और ग्रीन में भी है, आउटर लेयर पेक्टोस की है ग्रीन में और अल्गिन की है ब्राउन अलगी में, ठीक है। Next, the protoplast contain in addition to plastids. देखो यहाँ पे क्या लिखा है? प्लास्टिड, वहाँ लिखा है डेफिनेट क्लोरोप्लास्ट, यहाँ क्या लिखा है? प्लास्टिड, क्योंकि ब्राउन अलगी में they actually have phaeoplast not definite chloroplast. Brown algae have phaeoplast, a centrally located vacuole and nucleus, ठीक है। The plant body is usually attached to substratum by hold fast, ठीक है। सो होल्ड फास्ट में आप ऐसे होल्ड वर्ड याद रख सकते हो। Hold means to attach to something, तो होल्ड फास्ट वो पार्ट है जिससे अटैच होता है ब्राउन अलगी अपने पत्थर पे या रॉक के ऊपर। नेक्स्ट, उसमें एक छोटा सा स्टॉक होता है जिसको हम लोग स्टाइप बोलते हैं। So stalk is stipe. Next, and leaf like photosynthetic organ which is called as frond, ठीक है ना। तो फ्रॉन्ड क्या है? वो एक फ्लैट ऑर्गन है, लीफ लाइक ऑर्गन है जिसमें फोटोसिंथेसिस ज्यादा होता है। तो होल्ड फास्ट, स्टाइप और फ्रॉन्ड, ये तीन body planning of brown algae में बहुत इंपॉर्टेंट है। Next, what do you have next? Vegetative reproduction takes place by fragmentation, जो सब में है। Asexual reproduction takes place by biflagellate zoospore. याद रखो ग्रीन अलगी में क्या था? Two to eight equal apical, लेकिन ब्राउन अलगी में क्या था? Two unequal lateral with pyriform shape. तो जो मैंने पहले बताया वही बता रहा हूं। Vegetative reproduction takes place by fragmentation, asexual reproduction in most brown algae is via biflagellate zoospores, and these spores have pear shape, pyriform, with two unequal laterally attached flagella. तो मैं एक काम ये करता, मैं आपको ये सब दिखाते हुए एक जूस्पोर का, आ, फिगर बना देता हूं, ठीक है। तो क्या-क्या याद रख सकते हो आप इसमें? आप इसमें बहुत कुछ याद रख सकते हो एक्चुअली, ठीक है। तो देखो क्या है? सबसे पहले तो वही पायरीफॉर्म शेप होगी, ठीक है, और इसमें एक फ्लैजेला हो गया और ये दूसरा फ्लैजेला हो गया, ठीक है। बेटा दोनों फ्लैजेला यहाँ साइड से भी निकल सकते हैं, ठीक है, तो ऐसा भी हो सकता है कि ऐसी शेप हो और ये दोनों फ्लैजेला यहाँ से निकले, लेकिन याद रखो कि पोजीशन क्या होगी, लेटरल होगी, ठीक है। नेक्स्ट, अच्छा दोनों की साइज भी क्या होगी, नेचर भी क्या होगा, अलग होगा। नेक्स्ट, सेंट्रली लोकेटेड वैक्यूल होगा, न्यूक्लियस होगा और क्लोरोप्लास्ट नहीं होगा, प्लास्टिड्स होंगे which are primitive chloroplast called as phaeoplast. तो ये जो अरेंजमेंट है ये बहुत इंपॉर्टेंट है। शेप को क्या बोलते हैं, पियर शेप या फिर पायरीफॉर्म। इसके अंदर अंदर लेयर किसकी होगी, पहले सेल्यूलोज की, और बाहर की जो स्लाइमी लेयर है वो किसकी होगी, अल्गिन की, ठीक है। इसके वैक्यूल में रिजर्व फूड क्या होगा, लैमिनारिन, मैनिटॉल। तो ये ब्राउन अलगी का जूस्पोर है, ये बहुत कुछ बताता है ब्राउन अलगी के बारे में। ब्राउन अलगी के जूस्पोर की शेप क्या है, पहली बात ये मोनोफ्लैजिलेट है, बाइफ्लैजिलेट है, बाइफ्लैजिलेट है। ये हेक्सा हेप, ऑक्टा फ्लैजिलेट नहीं है, ये बाइफ्लैजिलेट है। Two unequal laterally inserted flagella है। Inner layer cellulose, outer layer algin, centrally located vacuole है न्यूक्लियस और प्लास्टिड्स, ठीक है। कौन से प्लास्टिड्स, फेयोप्लास्ट, ठीक है। चलो अब वापस जाते हैं एनसीईआरटी पे, बिकॉज एनसीईआरटी डिस्कशन ही मेन है, ठीक है। तो एनसीईआरटी पे आते हैं, बॉडी प्लान के बारे में बता दिया, होल्ड फास्ट, स्टाइप और फ्रॉन्ड। फोटोसिंथेटिक कौन है, फ्रॉन्ड। नेक्स्ट, सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में भी आई एन आइसोगैमस, एनआइसोगैमस और oogamous. Union of gametes may take place in water और विद इन ओओगोनियम। देखो विद इन ओओगोनियम मतलब क्या हो गया, इंटरनल फर्टिलाइजेशन, और इन वाटर मतलब क्या हो गया, external fertilization. So brown algae can show external as well as internal fertilization. जब fertilization sex organ, female sex organ के अंदर हो रहा है तो उसको क्या बोलेंगे, इंटरनल फर्टिलाइजेशन, और जब पानी में हो रहा है तो उसको क्या बोलेंगे, external fertilization. So one good statement based question can be that sexual reproduction can involve external as well as internal fertilization in brown algae, ठीक है। तो जो ओओगैमस स्पीसीज होती हैं उनके पास ओओगोनियम नाम का सेक्स ऑर्गन होता है। जैसे फ्यूकस में क्या होता, ओओगोनियम होता, इसका मतलब फ्यूकस में सेक्सुअल रिप्रोडक्शन कैसा है, एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन या इंटरनल फर्टिलाइजेशन? Internal fertilization. देखो रिलेट करके बता रहा हूं मैं, फ्यूकस ओओगैमस है ना, तो फ्यूकस में ओओगोनियम होगा, मतलब फ्यूकस में फर्टिलाइजेशन वाटर में नहीं होगा, एक्सटर्नल नहीं होगा, ओओगोनियम के अंदर होगा। Fucus has internal fertilization done and dusted, ठीक है। नेक्स्ट, गैमीट्स आर पायरीफॉर्म, जैसा शेप, आ, इसका है ब्राउन अलगी के बाइफ्लैजिलेट जूस्पोर का है, वैसे ही शेप गैमीट का है। देखो गैमीट भी कैसे है, पायरीफॉर्म, मुझे pear shape and bear two laterally attached flagella, वही जैसा अभी मैंने ड्रॉ करके बताया। तो जैसा इनका फ्लैजिला हो, जैसा इनका जूस्पोर होता है वैसा ही इनका मोटाइल मेल गैमीट भी होता है, ठीक है। Next common forms are Ectocarpus जो कि फिलामेंटस है, डिक्टियोटा, ठीक है, लेमिनेरिया, सार्गैसम एंड फ्यूकस, ठीक है। तो यहाँ पे फोटो भी बनी थी ना उनमें से कुछ की, ठीक है, तो आप देखते चलो, ठीक है, कि यहाँ पे जो लेबल है लेमिनेरिया, फ्यूकस और डिक्टियोटा। तो ये क्या हो गया, लेमिनेरिया, इसको बोलते हैं हम लोग डेविल्स एप्रन, ठीक है, भूत की तरह दिखता है ये पानी में। अब इसके पास होल्ड फास्ट है जो सबस्ट्रेटम से जुड़ता है, स्टाइप है जो कि स्टॉक है, और leaf like photosynthetic larger organ कौन सा है, फ्रॉन्ड। ये फ्यूकस है, फ्यूकस के पास एयर ब्लैडर होता है, ये याद रखो बेटा, फ्यूकस के पास एयर ब्लैडर होता है फ्रॉन्ड में, मतलब ये इसके अंदर हवा भरा हुआ छोटा-छोटा, बल्ब लाइक स्ट्रक्चर होते हैं जो इसको बॉयंसी देते हैं। नेक्स्ट यहाँ पे देखो होल्ड फास्ट बना है, स्टाइप इसका रिड्यूस्ड है। नेक्स्ट ये क्या है, डिक्टियोटा। डिक्टियोटा में भी ब्रांचिंग है, तो ये देखो ये ब्रांच्ड है, फ्यूकस भी ब्रांच्ड है, ये भी ब्रांच्ड है, लेकिन Laminaria is not so much branched, ठीक है ना। यहाँ पे फ्रॉन्ड जो है वो ब्रांच नहीं है, इन दोनों में ब्रांचिंग है, ठीक है। और देखो मिडरिब वगैरह है, मतलब अब ब्रांचिंग का पैटर्न कैसा है, डाइकोटोमस ये वगैरह, do need to go through that. जितना एनसीईआरटी में वर्ड यूज हुआ वही वर्ड आप अब आप भी यूज करो, use the same word which is used in NCERT. Next आ जाएँगे रोडोफाइसी के ऊपर, रोडोफाइसी के ऊपर बात करते हैं, ठीक है। Members of Rhodophyceae are commonly called red algae, not surprising because of predominance of red pigment R five. कौन सा पिगमेंट है जो रेड अलगी को रेड कलर देता है? Are phycoerythrin. बहुत सारे रेड अलगी पानी में पाए जाते हैं, याद है फ्रेश वाटर को फेवर कौन करता? ग्रीन। मेराइन को फेवर कौन करता? ब्राउन और red. Most of them are found in marine water with greater concentrations found in warmer areas. तो जो कोस्टल एरियाज होते हैं जहां पे लाइट ज्यादा होती वहां पे ज्यादा होती है। लेकिन ये जो रेड अलगी है इनकी खास बात यह है कि ये फ्रेश वाटर में तो पाए जाते हैं, उसके साथ साथ सरफेस के एरिया में तो पाए जाते हैं, साथ ही साथ ग्रेट डेप्थ्स में भी पाए जाते हैं जहां पे कम लाइट पहुंचती है। तो याद रखो ओशन में ना 50 मीटर के नीचे लाइट नहीं जाती, तो डार्कनेस होती है बेसिकली। तो ओशन में अगर लाइट नहीं जा रही, पेनिट्रेट नहीं कर पा रही, सबसे ज्यादा पेनिट्रेट कौन सी लाइट करती है? पेनिट्रेशन पावर जो है वो फ्रीक्वेंसी से रिलेटेड है, ठीक है। तो जितनी ज्यादा फ्रीक्वेंसी उतना ज्यादा पेनिट्रेशन पावर, उतना ज्यादा एनर्जी। तो ब्लू लाइट और अल्ट्रावायलेट लाइट ज्यादा गहराई तक जाती है ओशन में, और रेड लाइट ऊपर ही ऊपर क्या हो जाती है, स्कैटर हो जाती है, ठीक है। तो रेड लाइट जो है वो ऊपर ऊपर स्कैटर हो गई, नीचे कौन सी लाइट प्रेजेंट है? नीचे प्रेजेंट है अल्ट्रावायलेट लाइट, ब्लू लाइट। तो अल्ट्रावायलेट यूवी और ब्लू लाइट में रेड अलगी फोटोसिंथेसिस कर पाती है, क्योंकि रेड अलगी के पास ब्लू लाइट का फोटोसिंथेटिकली एक्टिव और यूवी लाइट का फोटोसिंथेटिकली एक्टिव पिगमेंट है जिसका नाम है आर फाइकोरिद्रिन। तो इसका आर फाइकोरिद्रिन इसको इनेबल करता है डेप्थ्स ऑफ ओशन में फोटोसिंथेसिस करने में by using UV light and high energy blue light as energy source. ठीक है, obviously chlorophyll can not act as photosynthetic pigment in UV light. UV light में कौन फोटोसिंथेसिस करने में हेल्प करेगा? आर फाइकोइरिथ्रिन। अगर आप आर फाइकोइरिथ्रिन का एब्जॉर्बेंस देखो गूगल सर्च करके, तो वो यूवी में भी और ब्लू में भी अच्छा खासा फोटोसिंथेसिस करता है। ठीक है, सो कौन सी अलगी डेप्थ में पाई जाती है? असर्शन क्या है? Red algae occurs in depths of ocean. Why? इसका रीजन क्या होगा? Because red algae can do photosynthesis in high energy radiations, which for example UV light can be used as photosynthetic light source by pigment R phycoerythrin. Next, अब क्या आ गया? रेड अलगी का जो थैलस होता है, ठीक है, वो मल्टी सेलुलर होता है। मतलब रेड अलगी में यूनिसेलुलर, फिलामेंटस वगैरह ज्यादा नहीं होते, they are multicellular, they are all thalloidal. Next, some of them have complex body organisation. अगर आप फिगर देखो तो यहाँ पे पोरफायरा और पॉलीसाइफोनिया बने हैं। देखो ये एडिबल होता है पोरफायरा, ये मैंने भी खाया है। और ये क्या है? Polysiphonia. You can see it has complex body structure. इसका एम्ब्रियोनिक डेवलपमेंट कॉम्प्लेक्स होता है, मेन एक्सिस है, ब्रांचेस है, इस तरह का। ये तो पेड़ जैसा लग रहा ना, ठीक है। तो रेड अलगी का स्ट्रक्चर कॉम्प्लेक्स होता है, ठीक है, सिंपल भी हो सकता लेकिन कॉम्प्लेक्स भी हो सकता। This one is Porphyra, this one is Polysiphonia, ठीक है। नेक्स्ट, अब देखो रेड अलगी में क्या है, ठीक है, रेड अलगी में क्या है? रेड अलगी मल्टीसेलुलर है, रेड अलगी का कॉम्प्लेक्स बॉडी ऑर्गेनाइजेशन है। फूड किस फॉर्म में स्टोर होता? Branched glyco, branched glycogen like substance में, जिसको हम लोग बोलते हैं आ, आ, फ्लोरिडियन स्टार्च, ठीक है, जो कि किससे मिलता है? ग्लाइकोजन से मिलता है। और किससे मिलता है? अमाइलोपेक्टिन से। तो यार देखो अमाइलोपेक्टिन, ग्लाइकोजन और फ्लोरिडियन स्टार्च तीनों ब्रांच्ड होते हैं, ठीक है, ब्रांच्ड पॉलीमर होते हैं, इसलिए सब सिमिलर है। ग्लाइकोजन और अमाइलोपेक्टिन से मिलता है फ्लोरिडियन स्टार्च, ये याद रखना पड़ेगा। Next, red algae usually reproduce vegetatively by fragmentation and asexually by non-motile spore and sexually by non-motile gametes. तो याद रखो रेड अलगी में फ्लैजेला इज एब्सेंट, एक कॉन्ट होते ना, अगर फ्लैजेला ही नहीं है तो जूस्पोर भी नहीं होंगे और मोटाइल स्पर्म्स भी नहीं होंगे, ठीक है। तो आगे देखो क्या लिखा है, आगे ऐसा लिखा है कि रेड अलगी में सेक्सुअल रिप्रोडक्शन ओओगैमी है।
और याद रखो ओगैमी में तो मोटाइल मेल गैमीट और नॉन मोटाइल फीमेल गैमीट होता है ना, तो ये खास तरह की ओओगैमी है जिसको हम लोग बोलते हैं कार्पोगैमी। इसमें नॉन मोटाइल स्पर्म होता है जिसको बोलते हैं स्पर्मेटियम, और वो कार्पोगोनियम में जाके एग को फर्टिलाइज करता है। सो ऑल्दो रेड अलगी के अंदर फ्लैजिला नहीं है, लेकिन फिर भी इसमें ओगैमी होती है। What kind of oogamy? We call it carpogamy. Carpogamy में नॉन मोटाइल स्पर्म होता है स्पर्मेटियम, जो जा करके पैसिवली फर्टिलाइज करता है एग को इनसाइड कार्पोगोनियम, ठीक है। तो ये जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट है, कंफ्यूजिंग भी है कि फ्लैजिला नहीं है फिर भी ओगैमी कैसे, तो मैंने समझा दिया। और इसमें post fertilization embryonic development complex है, as you seen example of Polysiphonia. Next इसके कॉमन एग्जाम्पल हो गए, इसको आप ऐसे याद रख सकते हो, दो का नाम जी से है, दो का नाम पी से है, गेलिडियम ग्रासिलेरिया और पॉरफायरा पॉलीसाइफोनिया, ठीक है, ये हो गए। अब नेक्स्ट आते हैं इसके इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस अलगी का यहाँ पे मेंशन्ड है, इसको इस पैराग्राफ को हम लोग नहीं छोड़ सकते। तो अलगी का बहुत सारा यूजेस है, ठीक है, जिसमें से ऑब्वियसली एक यूज क्या है, फोटोसिंथेसिस, फूड बनाना, ओशन के इकोसिस्टम को चलाना, ये ऑक्सीजन जो डिजॉल्व ऑक्सीजन है ओशन में, रिवर वाटर में, जहाँ पे भी है वहाँ पे उसको बढ़ा देते हैं। They are important as primary producers of energy rich compound. जो फाइटोप्लैंक्टन होते, ठीक है, उसमें भी बहुत सारे क्या होते, अलगी होते। लेकिन याद रखो ओशन में चीफ प्रोड्यूसर जो है वो क्लोरोफाइसी, रोडोफाइसी, फेओफाइसी नहीं है। ओशन का जो चीफ प्रोड्यूसर होता है वो होता है chrysophyte. Diatoms are chief producers of ocean, ठीक है। नेक्स्ट लेमिनेरिया सार्गासम, ठीक है, पोरफायरा, ये एडिबल मेराइन अलगा है, तो याद रखो पोरफायरा एडिबल रेड अलगी है और Laminaria sargassum edible brown algae है। तो एडिबल ब्राउन अलगी कौन हो गए, Laminaria sargassum. Next, certain marine brown algae are source of water holding substances called hydrocolloid. तो बहुत सारे ऐसे चीजें होती है, ऐसे केमिकल्स होते हैं, जब उनको पानी मिलता है तो पानी को होल्ड करके जेल बना लेते हैं। अब ये जेल जो है ये बहुत सारा यूज में आता है। तो एक जेल बनाने वाला कौन है, ब्राउन अलगी जो अल्गिन बनाता है, और रेड अलगी क्या बनाता है, कैरागीनन बनाता है, जिसको शॉर्ट में कैरागीन भी बोलते हैं। So carrageen is commercially obtained from red algae, whereas algin hydrocolloid is commercially obtained from brown algae. Algin and carrageenan या फिर carrageen, they are both hydrocolloid, they are both gel like substances. अगर आप उनको सुखा दोगे तो वो पाउडर बन जाएँगे, लेकिन अगर आप उनमें पानी डाल दोगे तो वो जेल लाइक बन जाएँगे। So they are commercially important chemicals, algin from brown algae and carrageen from red algae. Next, अगर, अगर क्या है, अगर एक ऐसा केमिकल है जो गेलिडियम और ग्रेसिलेरिया से ऑब्टेन किया जाता है। सो इन दोनों को मिला करके गेलिडियम ग्रेसिलेरिया को हम लोग बोलते हैं अगेरोफाइट्स, क्योंकि इनसे क्या बनता है, अगर अगर, ठीक है। और अगर के बहुत सारे यूज हैं, ठीक है। अगर अगर एक केमिकल होता जिसमें एक अगर का मतलब है एगरोज, दूसरे का मतलब है एगेरोपेक्टिन, और इनका बहुत इंपॉर्टेंट यूज है। फॉर एग्जाम्पल हम लोगों ने डीएनए फिंगरप्रिंटिंग में पढ़ा और बायोटेक में पढ़ा कि जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस यूज होता है डीएनए फिंगर, डीएनए के फ्रेगमेंट्स को सेपरेट करने के लिए बेस्ड अपॉन देयर साइज। तो याद रखो उसमें भी किसका यूज होता है, अगर का, जो कि एक जेल है। नेक्स्ट, क्लोरेला यूनिसेलुलर अलगी है, ठीक है। अच्छा, ये अगर अगर का यूज जो है वो आ, कल्चर में भी होता है, मतलब माइक्रोब्स के कल्चर में और जेलीज बनाने में, so it is also edible, ठीक है। Next, chlorella is a unicellular algae which is food supplement, ठीक है। तो देखो क्लोरेला जो है ना वो यूनिसेलुलर ग्रीन अलगी है जो कि सुपर फूड है, या ऐसे बोलो जो कि सिंगल सेल प्रोटीन है। लेकिन मेन सिंगल सेल प्रोटीन जो है ना वो स्पाइरुलिना है। और याद रखो स्पाइरुलिना जो है ना वो साइनोबैक्टीरिया है, वो ब्लू ग्रीन अलगी है, वो प्रोकैरियोटिक अलगी है। तो can you name one eukaryotic algae which is single cell protein? Chlorella. And can you name, can you also name prokaryotic algae which is single cell protein? Spirulina which is blue green algae. और ये तो ग्रीन अलगी है, तो यूकैरियोटिक अलगी ना क्लोरेला, ठीक है। Next, algae are divided into three main classes, Chlorophyceae जो मैंने बताया, फेओफाइसी और रोडोफाइसी। तो इस लेक्चर में पार्ट वन में हम लोगों ने बेसिकली इंट्रोडक्शन और अलगी को कवर कर लिया। आने वाले सेकेंड पार्ट में हम लोग देखेंगे ब्रायो, टेरिडो, जिम्नो, एंजियो और चैप्टर को क्लोज करेंगे। Thank you so much for watching. I hope this was helpful. I will see you in the next video.